Hello my dear students, आप सभी का स्वागत है हमारा अपना आकाश के यूट्यूब चैनल पर। Myself Preet Pareta, JEE division mathematics faculty, और आज हम आपके लिए लेके आए हैं हमारी अपनी JEE Mail वीकली सीरीज का एक नया एपिसोड जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर पर है, वो है integrals. Integrals one of the most important chapter है JEE के लिए। मेंस में भी इससे क्वेश्चंस पूछा जाता है और एडवांस में भी अच्छा क्वेश्चन यहाँ से आता है। तो आज इस सीरीज के हेल्प से, इस एपिसोड के हेल्प से हम आपको यही बताएंगे कि जो क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, जो बहुत ही ज़्यादा कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है, उनको किस तरीके से डील किया जाता है। जो काफ़ी ट्रेंडिंग में कॉन्सेप्ट्स है उनको आप कैसे डील करोगे वो अपन यहाँ से रिवाइज करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, आ, आपको इंटीग्रेशन करना है sec square x minus two thousand twenty two upon sine raise to power two thousand twenty two x का इंटीग्रेशन करना। और ये इसका जो इंटीग्रेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आईलेट से होने वाला है। जैसे आपको पता ही है कि जहां भी आईलेट आता है वहां थोड़ी सी समस्या हमें आने लग जाती है। तो किस तरीके से इसको आईलेट से करेंगे देखते हैं। तो देखिए इसको आप सबसे पहले अलग अलग कर लीजिए। ये हो जाएगा sec square x sine raise to power minus two thousand twenty two x d x minus two thousand twenty two sine raise to power minus two thousand twenty two x d x. Okay, तो अब यहाँ पर हम आईलाइट आईलेट लगाने वाले हैं। तो अगर आप देखें यहाँ पर तो हमें जो फंक्शन का इंटीग्रेशन आता है, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन हमें आता है, तो इसको हम सेकंड फंक्शन ले लेते हैं और ये हमारा फर्स्ट फंक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आईलेट से सोल्व करते हैं। आपको पता होगा आईलेट किस तरीके से लगाया जाता है। सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन को आप बाहर निकालेंगे तो sine raise to power minus two thousand twenty two x को हमने बाहर निकाला। सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन देखेंगे, सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो गया, टेन एक्स हो गया, माइनस फिर फर्स्ट फंक्शन का क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन। तो साइन की power minus two thousand twenty two है, इसका डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, पहले एक्स की पावर एन की तरह करेंगे तो माइनस टू थाउजेंड ट्वेंटी टू पहले आगे आ जाएगा, तो ऑलरेडी यहाँ माइनस होता है तो ये प्लस हो गया टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। फिर क्या होगा, x की पावर n का क्या होता है, n x raise to power n minus one, तो एक पावर कम हो जाएगी वहां पर, तो ये हो जाएगा two thousand twenty two minus one, तो ये हो जाएगा माइनस टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। फिर चेन रूल से साइन एक्स का फिर होगा तो कितना हो गया, cos x हो गया। और सेकंड फंक्शन का आ, वापस आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन क्या हुआ, सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स, और टेन एक्स को इस बार आपने ऐसे लिख दिया sine x upon cos x d x, और ये वाला पार्ट बिल्कुल एज it is यहाँ पर आ गया, इसको अपन ने छेड़ा ही नहीं, ये पूरा पार्ट वहां पर आ गया। ओके, तो ध्यान से देखिए क्या हो रहा है, ये ये हो गया आपके पास sine raise to power minus two thousand twenty two x tan x और यहाँ पर अगर आप देख पाए तो देखिए 2022 एज इट इज, यहाँ पर एक कोसेक से कोसेक्स कैंसिल आउट हो रहा है, यहाँ पर ये पावर एक्सपोनेंट रूल से पावर ऐड कर देंगे तो यहाँ पर साइन पर पावर कितना आ गया minus two thousand twenty two x d x, और सेम टर्म ये यहाँ पर इधर आ गई ये वाले। तो ध्यान से देखिए ये और ये सेम बन रहे, ये प्लस में ये माइनस में, तो ये पार्ट क्या हो रहा है आपका कैंसिल आउट हो रहा है, ठीक है। तो आपके पास जो फंक्शन है आई ऑफ एक्स की वैल्यू यहाँ पर आ गई है। अगर आप अब ऑप्शन को चेक करते हैं, आपके पास I of I of I of x आ गया है और यहाँ पर आपके पास ये कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन भी आएगा। अब इसमें आपको क्या इंफॉर्मेशन और गिवन है, हमें इस क्वेश्चन में ये इंफॉर्मेशन गिवन है कि I of pi by four कितना है, two raise to power one zero one one. तो हम पाई बाई फोर पुट करें और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन वहां से निकालते हैं। तो चलो पाई बाई फोर पुट करते, ये हमने यहाँ पर पाई बाई फोर पुट करा इस तरीके से। पाई बाई फोर को पुट करा तो देखिए क्या आ रहा है, पाई बाई फोर यहाँ पुट करेंगे तो साइन पाई बाई फोर मतलब वन बाई रूट टू हो जाएगा, तो वन बाई रूट टू पर पावर कितना हो गया टू जीरो टू टू माइनस में, और टेन पाई बाई फोर कितना हो गया हमारे पास, tan pi by four one हो गया प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। यही हुआ। आई पाई बाई फोर की वैल्यू आपको गिवन है two raise to power one zero one one, तो यहाँ लिख दिया अपन ने two raise to power one zero one one. इसको ध्यान से देखें, पहले माइनस अंदर दे दोगे तो रूट टू ऊपर चला जाएगा, तो ये भी two raise to power one zero one आ गया, क्योंकि रूट टू को आप क्या लिख देंगे two raise to power half. तो यहाँ पर ये कैंसिल आउट हो गया और सी का वैल्यू कितना आ गया आपके पास, जीरो आ गया। सी का वैल्यू जीरो आ गया, मतलब अब आई ऑफ एक्स आ गया आपके पास, कितना आ गया आपके पास I of x, I of x आ गया आपके पास, यहाँ पर आई ऑफ एक्स आ गया sine raise to power minus two thousand twenty two x और साथ में क्या है टेन एक्स। ये लो, ये आपके पास फाइनल आई ऑफ एक्स की वैल्यू आ गई है। यही इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। अब काम आसान है, आपको क्लियरली दिख रहा है ऑप्शन की हेल्प से कि आपको I of pi by three निकालना और I of pi by six निकालना है। तो मैं यहाँ पर I of pi by three निकाल रहा हूँ, देखिए ध्यान से। पाई बाई थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री हो गया, यहाँ से अपन ने रखा साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी कितना हो गया हमारे पास root three by two, power कितना हो गया माइनस टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, और टेन सिक्सटी कितना हो गया रूट थ्री, इस तरीके से। तो थोड़ा सा अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ तो ये हमारे पास कितना आ रहा है, आ, ये ऊपर चला जाएगा क्योंकि माइनस इसको दे दीजिए तो ये टू बाई रूट थ्री हो गया, तो टू की पावर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू हो गया, अपॉन में रूट थ्री की पावर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू और एक रूट थ्री कट जाएगा यहाँ से, तो रूट थ्री की पावर कितना हो गया टू जीरो टू वन, ये आ गया। और क्या चाहिए, I of pi by six भी हमें चाहिए, तो I of pi by six भी हम निकाल लेते हैं यहाँ से। <clears throat> पाई बाई सिक्स का मतलब क्या है थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री आप यहाँ पर डालिए तो ये हो जाएगा sine thirty one by two, तो वन बाई टू पर पावर कितना हो गया माइनस टू जीरो टू टू, thirty degree, tan thirty कितना हो गया वन बाई रूट थ्री, ठीक है। तो ये कितना आ गया यहाँ पर आपके पास टू पर power two zero two two upon में कितना आ गया यहाँ पर रूट थ्री आ गया। अब देखिए ध्यान से, यहां से टू की पावर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, दो हज़ार बाईस, यहां पर भी 2022 सेम आ रहा है, तो ये क्वांटिटी आप दोनों से निकाल लीजिए। तो मैंने इसके उधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, तो I of pi by three into कितना आ गया वो root three raise to power two zero two one, इस तरीके से। तो ये किसका वैल्यू निकाला मैंने, two raise to power two zero two two का। सिमिलरली यहां से भी निकालिए आप, कितना हो जाएगा ये, इसका value I of pi by six और ये आ गया रूट थ्री, इस तरीके से। तो दोनों से हमने सेम वैल्यू निकाली, इसलिए दोनों को आपस में क्या कर दिया, इक्वेट कर दिया। यहाँ एक रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा क्या? हाँ बिल्कुल कैंसिल आउट हो गया। रूट थ्री पर पावर कितनी बची, 2020 बची, और रूट भी है तो पावर हाफ कर देंगे, तो थ्री पर पावर कितना हो गया यहाँ पर हमारे पास 2020 का आधा 1010, और ये कितना हो गया minus I of pi by six into, इसको इधर ट्रांसपोज कर दिया हमने और वो इक्वल टू क्या हो गया जीरो, है ना। तो आप देख सकते हैं कौन सा आंसर हमारा करेक्ट होगा, फर्स्ट वाला। आई होप ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार इस टाइप के क्वेश्चन ट्रेंडिंग में रहते हैं, आईलेट लगाना पड़ता है फर्स्ट पार्ट पर और second part automatically cancel out हो जाता है। तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। ध्यान रखें इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे डील करनी होती है। आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। देखो देखकर बताओ क्या पता लग रहा है। यहां पर आप देखो ए टेंस टू क्या आ रहा है, इनफाइनाइट आ रहा है। ए टेंस टू इनफाइनाइट आ रहा है, तो सबसे पहले आपको ये देखना है ये लिमिट है कौन सी, आखिर कौन सी लिमिट है। अंदर ये फंक्शन देखिए क्या लिखा हुआ है, एल एन वन प्लस ई की पावर एक्स, है ना। आपको पता है ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, बाहर एल एन है, इंक्रीज करेगा ये। और आप जीरो से ए कहां तक ले जा रहे हो, इनफाइनाइट तक, तो ग्राफ इनफाइनाइट तक जाएगा। मतलब ये ऊपर वाली जो क्वांटिटी है यहां पर, ये वाली क्वांटिटी ये कहां टेंड कर रही है, इनफाइनाइट पे टेंड कर रही है। नीचे ए स्क्वायर है, ए पर आप इनफाइनाइट डालेंगे तो ये कहां टेंड कर रहा है, इनफाइनाइट। इट मींस ये क्या बन रहा है आपका, इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट बन रहा है, नहीं बन रहा है। तो जैसे इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट बनेगा या जीरो बाई जीरो फॉर्म बनेगी, क्या दिमाग में आता है लिमिट में सबसे पहले बताओ बच्चों, क्या ध्यान आता है? यस, लॉपिटल। तो पहला ख्याल आपके दिमाग में ये आएगा कि हम यहाँ पर लॉपिटल लगाएं। किस तरीके से लगाएं, चलो देखते हैं। Limit a tends to infinite integration zero to a L N one plus e की पावर एक्स डी एक्स। इसको मैं थोड़ा ऐसा लिख देता हूँ, थोड़ा आपको अच्छा दिखाई देगा। ये लो, कौन सी फॉर्म है? इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट फॉर्म है। लोपिटल लगाए, किसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करें? डिफरेंशिएट आपको ए के रेस्पेक्ट में करना है, तो ए के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं। कैसे करते हैं? आ, ये आपके पास क्या है? डेफिनेट इंटीग्रेशन। डेफिनेट इंटीग्रेशन है इस तरीके का जिसमें ए का फंक्शन है ये, तो उसको आप लेबनीज से करेंगे। लेबनीज का क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेबनीज का डिफरें लेबनीज की हेल्प से डिफरेंशिएशन आपको आना चाहिए। कैसे करते हैं? सबसे पहले अपर लिमिट का डिफरेंशिएशन करेंगे, ए का डिफरेंशिएशन वन, फिर अपर लिमिट को आप फंक्शन में पुट करेंगे ऐसा। फिर क्या करते थे? लोअर लिमिट का डिफरेंशिएशन करते थे, जीरो, वो तो जीरो है तो पूरा पार्ट क्या हो गया? जीरो हो गया। यहां पर ए स्क्वायर को क्या कर दिया? डिफरेंशिएशन टू ए हो गया। अब देखो क्या आ रहा है इनफाइनाइट पुट करने पर, ई की power infinite infinite, L N में इनफाइनाइट जा रहा है इनफाइनाइट, तो अभी भी सेम प्रॉब्लम बनी हुई है, इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट ही आ रहा है। क्या करें? दोबारा सेम काम, लोपिटल लगाए, इसका इंटीग्रेशन करेंगे, सॉरी इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, कितना हो गया? One upon one plus e की पावर है। फिर अंदर वाले का करेंगे तो वन का तो जीरो हो गया, ई की पावर ए का कितना हो गया? ई की पावर ए, और यहां पर कितना हो गया? और टू ए का करेंगे तो टू तो बाहर आ गया, ए का हो गया वन, है ना। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं अपन किस तरीके से। यहां पर नीचे क्या बच रहा? वन बाई टू, ऊपर जो ई की पावर ए है इसमें अपन ने प्लस वन माइनस वन कर दिया इस तरीके से, ठीक है। अलग अलग कर लो, वन बाई टू कितना हो जाएगा, ये वन हो गया, वन प्लस ई की पावर ए, ओके। तो ए इनफाइनाइट टेंड कराओगे तो ई की पावर इनफाइनाइट इनफाइनाइट हो गया, तो ये क्वांटिटी किधर जा रही है? जीरो, तो वन माइनस जीरो वन, और इसका आंसर कितना आ गया? वन बाई टू। क्लियर है? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस काफी बार JEE में पूछे गए हैं जिसमें लिमिट का यूज हो रहा है, उसमें लोपिटल लगाना है और लेबनीज का भी यूज हो रहा है। क्लियर बच्चों? I hope ये आपको क्लियर हो, हुआ होगा। इस टाइप के क्वेश्चंस ध्यान रखिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, है ना, आपको इसका मान बताना है, क्या होगा वो समझते हैं, ठीक है। तो ये वापस हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की तरह ही है कि इसमें भी आपको आईलेट लगानी है, लेकिन काफी अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सोचना पड़ेगा किस तरीके से आईलेट लगानी है। कहीं ना कहीं x plus one by x से तो थोड़ा दिमाग में आता है यार x plus one by x को टी मान लें, बट उसका डिफरेंशिएशन क्या होता है x plus one by x का? One minus one by x square. लेकिन ये तो समस्या है, one minus one by x square जैसा तो यहाँ कुछ दिख नहीं रहा, तो कैसे डील करें? चलो समझते हैं कैसे आप डील करोगे।
अपन ने क्या करा, सबसे पहले ब्रैकेट ओपन करा इस तरीके से पेयरिंग करते हुए। कितना हो गया, e की power x plus one by x, पहले वन से करा प्लस इस वाले पार्ट को इससे करा, लेकिन यहां से आपने क्या करा, पहले x कॉमन ले लिया। जैसे ही आप x कॉमन लोगे तो अंदर क्या बन गया, one minus one by x square. यही तो ढूंढ रहे थे अपन कि x plus one by x को t मानेंगे तो ये कहाँ मिला, यहां मिला, डायरेक्ट नहीं दिखा। कैसे किया, पहले x कॉमन लिया आप लोग, फिर e की power x plus one by x d x, ये ठीक है। अब ये बिल्कुल आपका फर्स्ट क्वेश्चन जैसा हो गया है कि आप इसमें हाईलाइट लगाएं और ये वाला पार्ट ऑटोमेटिकली कट जाएगा। कैसे समझते, हाईलाइट कैसे लगाएं, अगर हम इसको t बोलते हैं तो ये dt वाला पार्ट है, तो इन दोनों को मिलकर अपन ने क्या बोल दिया, सेकंड फंक्शन, और इसको बोल दिया अपन ने फर्स्ट फंक्शन। ठीक है, तो इस वाले पार्ट को तो एज इट इज चलने देते हैं, यहाँ पर इसका करते कैसे करोगे, फर्स्ट फंक्शन को बाहर निकाला, x को बाहर निकाला, इस पूरे का इंटीग्रेशन आपको पता है, इसको t बोलेंगे तो ये dt हो गया, e की पावर t dt का क्या आता है, e की पावर t, तो ये क्या हो गया, e की power x plus one by x. फिर माइनस लगाकर फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन, x का डिफरेंशिएशन क्या हो गया, वन हो गया, x का डिफरेंशिएशन वन हो गया, और सेकंड वाले पार्ट का इंटीग्रेशन वो तो अपन ने लिखा था अभी, क्या आता है, e की power x plus one by x d x. ये लो, तो आप देख पा रहे हैं ये पार्ट और ये पार्ट सेम बन गया, यहाँ प्लस है माइनस है तो कैंसिल आउट हो जाएगा। ये देखो, तो क्या वैल्यू आ गई इंटीग्रेशन की, x e की power x plus one by x और ये इंटीग्रेशन कांस्टेंट। तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। तो ये आईलेट के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन है जिसमें आप पहले पार्ट पे इंटीग्रेशन लगाते हैं और सेकंड वाला पार्ट अपने आप कैंसिल आउट हो जाता है। और इसमें एक और अच्छी बात थी कि यहाँ थोड़ा दिमाग लगाना था कि भैया मैं x plus one by x को तो t मान लूंगा, लेकिन उसका डिफरेंशिएशन का क्या होगा, उसका डिफरेंशिएशन क्या, one minus one by x square, वो दिख नहीं रहा था, वो दिखाया मैंने कैसे, पहले x यहां से हमने कॉमन लिया। तो बच्चों होपफुली ये क्लियर हुआ होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस ध्यान रखें, सब सारे अच्छे क्वेश्चन है, ट्रेंडिंग वाले क्वेश्चन है। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन पे। ये भी बड़ी ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, काफी बार JEE मेन में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना। इसका इंटीग्रेशन करना है, ये इसके इक्वल है, तो आप इंटीग्रेशन करेंगे इसे तो कंपेयर कर कर अल्फा बीटा बी वगैरह यहाँ पर आ जाएगा, है ना। बस इंटीग्रेशन करें कैसे वो समझते हैं ध्यान से, तो ध्यान से सुनिएगा इस टाइप के क्वेश्चंस कैसे डील करते हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, देखिए dx, पहले इसको पावर है, ये फिफ्थ रूट है, तो इसको पहले आप फ्रैक्शन में ले आइए। पावर क्या आ रही है, ये आ रहा है x माइनस वन पर पावर फोर बाई फाइव, और ये कितना आ रहा है x प्लस थ्री पर पावर सिक्स बाई फाइव, ऐसा कुछ आ रहा है।
सही है। अब देखो यहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, ये लगभग पूरा answer x minus one upon x plus three में ही है, तो आप यहाँ पर टर्म बनाने की कोशिश करें, यही कौन सी, कुछ भी एक बनाए, x plus three upon x minus one बनाए या फिर x minus one upon x plus three बनाए, कुछ भी एक बनाने की कोशिश करो। कैसे बनाओगे, ध्यान से देखो। अगर मैं इसको x माइनस वन बनाऊंगा, x plus three upon x minus one बनाऊंगा तो पूरा x माइनस वन इसके अंदर आना चाहिए, तो मैंने इसकी पावर सिक्स बाई फाइव से मल्टीप्लाई डिवाइड करा, ये देखो ऐसे, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से ये होगा कि ये पूरा कंप्लीट क्या हो जाएगा, x plus three upon x minus one power six by five. और ये जो पार्ट थे आप इसमें हमेशा पाएंगे कि जब ये एक्सपोनेंट रूल से पावर का सम करेंगे आप तो ये क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा। आप देखो six by five four by five कितना बन गया, ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर बन गया। अब कैसे डील करना है, इसको टी मानना है, किसको, x plus three upon x minus one, इसको आप क्या मानेंगे, टी मान। डिफ्रेंशिएशन कैसे करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करने के लिए आप क्या करेंगे, u by we use करेंगे। क्या होगा, डेनोमिनेटर का स्क्वायर ऐसा, सही है, डेनोमिनेटर को बाहर निकाला, न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन वन माइनस न्यूमरेटर को बाहर निकाला x प्लस थ्री, डेनोमिनेटर का differentiation one, dx equals to d t. ये क्लियर है यहां तक? क्या बन रहा है देखो ध्यान से, x से x कैंसिल आउट हो रहा है, yes, minus one minus three minus four हो रहा है, तो माइनस फोर को उधर भेज देते, ये कुछ आपके पास ऐसा आ गया minus one by four d t. सही है, देख पा रहे? तो देखो वो ऑटोमेटिकली जो आपका था कहाँ गया, ये रहा x माइनस वन का होल स्क्वायर, वो उसमें कवर हो गया। तो अब क्या बन गया पूरा ये, अगर हम इसको लिखें तो dx upon x minus one का होल स्क्वायर, उसकी जगह क्या लिख देंगे, minus one by four d t, और ये कितना हो गया, t की पावर सिक्स बाई फाइव। ये लो, क्लियर है? तो ये क्या बन गया, minus one by four d t और टी की पावर सिक्स बाई फाइव। सोल्व करो इसको, माइनस वन बाई फोर तो बाहर आ जाएगा, और ये क्या है, टी की power minus six by five, इसका इंटीग्रेशन कर दो, कितना हो गया, minus six by five plus one upon minus six by five plus one plus integration constant. क्या आ गया, सिंप्लीफाई कर लेते, minus one by four t की पावर कितना हो गया, minus six by five plus one, ये हो गया आपके पास माइनस वन बाई फाइव, और ये भी कितना हो गया, minus one by five plus c. ठीक है, ये माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये क्या हो गया, फाइव बाई फोर हो गया। तो आपका आंसर क्या हो गया, फाइव बाई फोर टी की power minus one by five. तो ये हो गया फाइव बाई फोर टी की पावर माइनस वन बाई कितना था, माइनस वन बाई फाइव, ये minus one by five plus c. ठीक है, टी का वैल्यू पुट कर दे, क्या है x plus three upon x minus one, है ना। तो यहां पर आपने पुट कर दिया x plus three upon x minus one, ऐसा कंपेयर करें, कंपेयर करने में पता लग रहा है एक्स माइनस वन ऊपर है, तो एक काम करो ये एक्सपोनेंट वाला माइनस इसको दे दो, एक्सपोनेंट वाला माइनस इसको दे दोगे तो क्या हो गया ये five by four x minus one upon x plus three, ये कितना हो गया वन बाई फाइव। ये लो, अब देखो बिल्कुल सेट है सब, हाँ बिल्कुल सेट है, बिल्कुल ऐसा ही दिख रहा है। हाँ यहाँ क्या है ए, ए की जगह इधर क्या है five by four, x minus one x plus one मतलब अल्फा बीटा दोनों कितने हैं वन। बी की बात करें, बी कितना आ गया, ये पावर वन बाई फाइव ही है ना, कितना हो गया वन बाई फाइव। ये तो काम खत्म हो गया यार, इसकी वैल्यू डाल दो, अल्फा कितना है वन, बीटा कितना है one, twenty as it is, A B कितना है, ए है फाइव बाई फोर और बी कितना है, बी है वन बाई फाइव, इस तरीके से। तो ये फाइव से फाइव कट गया, ये फाइव टाइम कट गया, तो वन वन फाइव कितना हो गया सेवन आंसर आ गया। क्लियर बच्चों? तो एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जाता है। तो किस तरीके से डील करना है, इसी तरीके से डील करना है। आपकी इच्छा हो तो x plus three upon x minus one बना दो, या तो आप चाहे तो क्या कर सकते थे, x minus one की पावर फोर बाई फाइव है, आप x plus three की पावर फोर बाई फाइव से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो। किससे, x plus three की पावर फोर बाई फाइव से, और x minus one upon x plus three को टी बोल दो। तो जो आपकी मर्जी है वो आप बना सकते हैं यहाँ पर। क्लियर है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस ध्यान रखें, ये भी काफी ट्रेंडिंग वाले क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, एक फंक्शन आपको गिवन है x plus sine x और आपको f inverse x का इंटीग्रेशन करना है जीरो से पाई में, आपको इसका वैल्यू बताना है। अब एक समस्या हो जाती है, f inverse x है, ये f of x है, मतलब कई बार बच्चे सोचते हैं कि चलिए सर एक काम करते हैं पहले f inverse x निकाल लेते हैं। अब बच्चे आपको पता है इनवर्स कैसे निकालते हैं, पता है कि आपको कैसे निकालते हैं? हाँ, x को इन टर्म्स ऑफ y लाए तो यहां पर ही हमारी कहानी अटक जाती है। ये y is equal to x plus sine x है, x को इन टर्म्स ऑफ x को इन टर्म्स ऑफ y कैसे लेके आए, पॉसिबल नहीं है। आपने पढ़ा भी होगा इनवर्स फंक्शन में, हो सकता है इनवर्स फंक्शन एग्जिस्ट करे लेकिन हर बार इनवर्स फंक्शन निकाल पाना पॉसिबल नहीं हो पाता। तो यहां पर भी ऐसा ही है, इनवर्स फंक्शन निकाल पाना पॉसिबल नहीं है, आपको उसके साथ ही डील करना पड़ेगा। पहली चीज तो ये, क्योंकि बच्चों के दिमाग में यही आता है कि एफ इनवर्स एक्स देख लिया तो सबसे पहले एफ इनवर्स एक्स निकालें। तो कैसे करेंगे, चलो देखते हैं फिर कैसे करेंगे।
देखो एक काम करते हैं, अगर हम x की जगह f ऑफ x पुट करें या फिर x की जगह f ऑफ t पुट कर लेते हैं, तो अपन ने पढ़ा है f इनवर्स f, है ना, तो f f इनवर्स किसके इक्वल आएगा, x के इक्वल आएगा। आप इस तरीके से इसको यहाँ पर डील कर सकते हैं। पढ़ा है ना t t इनवर्स, है ना, तो फॉग फॉग फंक्शन पढ़ा है अपन ने, फॉग और गॉफ, अगर f और g एक दूसरे के इनवर्स होते हैं तो फॉग और गॉफ को x लिख सकते हैं। तो उसी सेम वे में, उसी अप्रोच में मैंने x को मान लिया f ऑफ t। सही है, सही है ना। डिफरेंशिएट करा, dx क्या हो गया, f dash t d t। सब कुछ t में खेल रहे हैं तो लिमिट भी काई की लगेगी, t की लगेगी। तो लिमिट के लिए आप क्या करोगे, x क्या है जीरो, तो इस पर आपको t चाहिए, तो मैंने x डाला जीरो, इस पर आपको क्या चाहिए, t चाहिए। F ऑफ t कितना है, ये रहा t प्लस साइन t, तो कितना हो जाएगा, t जीरो डाल दूं मैं, बिल्कुल, तो लोअर लिमिट कितनी आ गई, जीरो आ गई। अपर लिमिट x कितना, पाई, यहां पर पाई डाल दो, pi is equal to f of t, है ना, ये लो, f ऑफ t कितना है, t प्लस साइन t। क्या डालें जिससे t की वैल्यू, जिससे कि पाई बन जाए, ऑब्जर्वेशन निकल, ऑब्जर्वेशन से बताना पड़ेगा, क्लियरली पता लग रहा है t पाई डाल दो। t अगर पाई डालते हो तो साइन पाई क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो लिमिट क्या हो गई, जीरो से पाई। ये लो पहली चीज, ठीक है। हाँ, अब क्या करो, f इनवर्स x की जगह क्या लिखोगे, x की जगह लिखेंगे f ऑफ t, ये लो लिख दिया। और dx की जगह क्या लिखोगे, dx की जगह लिखोगे f dash t d t। Clear है, सही है ना, ओके। ये f इनवर्स f, ये तो फॉग फंक्शन हो गया, इसको x लिख देंगे तो ये कितना हो गया, जीरो टू पाई, कितना हो जाएगा, इसको t लिख दिया, f dash t d t। ये अब ये थोड़ा ठीक दिखने लग गया, पहले तो f इनवर्स दिख रहा था, अब कम से कम थोड़ा ठीक तो दिखा, इनवर्स तो चला गया। कैसे करें, आसान सी बात है, दिख रहा है सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन आता है आपको, एफ डैश टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, एफ ऑफ टी, तो इसको बोलो फर्स्ट फंक्शन, इसको बोलो सेकंड फंक्शन। चलो करते हैं, फर्स्ट फंक्शन को बाहर निकालो टी, सेकंड फंक्शन का इंटीग्रेशन एफ ऑफ टी, यहां पर वैल्यू जीरो से पाई माइनस इंटीग्रेशन जीरो से पाई, फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन वन, सेकंड फंक्शन का integration f of t d t, ये लो। ओके, पाई, अगर मैं यह पाई डालता हूं, अच्छा एफ ऑफ टी तो है ना आपके पास, ये रहा, आप इसमें पाई डालोगे तो कितना देगा, पाई देगा, और टी ये पाई, तो इस वजह से क्या हो गया, पाई स्क्वायर, जीरो डालेंगे तो जीरो हो जाएगा, ये लो, minus zero to pi f of t, हाँ एफ ऑफ टी की वैल्यू तो है हमारे पास, टी प्लस साइन टी, ये लो, Clear है? बस इसको सोल्व कर लो। अब तो सिंपल सा क्वेश्चन बन गया, सिंपल सा इंटीग्रेशन हो गया। तो पाई स्क्वायर माइनस कितना हो गया, पाई स्क्वायर माइनस टी का इंटीग्रेशन कर दो। टी का इंटीग्रेशन कितना हो गया आपके पास यहाँ पर, t square by two, sine t का कितना हो गया, माइनस कोस टी, ये लो कितना हो गया जीरो से पाई, ये बस वैल्यू पुट कर दो, काम खत्म हो जाएगा। तो ये हो गया आपके पास पाई स्क्वायर, ये तो जो यहाँ से चलता हुआ आ रहा था माइनस, ये वैल्यू पुट कर दो। सबसे पहले पाई डालोगे कितना हो जाएगा, पाई स्क्वायर, पाई डालोगे तो पाई स्क्वायर बाई टू, और यहाँ पर पाई डालोगे आप तो पाई डालने से कितना आएगा, माइनस वन आएगा, तो ये प्लस वन हो गया, ठीक है। इन्हें सेम वे जीरो डालोगे तो जीरो हो गया, और यहाँ जीरो डालने से क्या आएगा, वन आएगा, बट माइनस उसमें भी लगेगा लोअर लिमिट वाला भी है ना, upper limit minus lower limit, तो उसकी वजह से ये हो गया प्लस वन। तो क्या आंसर आ गया, pi minus pi square by two, और ये कितना हो गया वन वन टू। तो क्या आंसर आ गया, pi square by two minus two, कितना हो गया ये वाला फर्स्ट। क्लियर है बच्चों? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था। हमें लगता है यार एफ इनवर्स एक्स तो इस फंक्शन का निकलेगा ही नहीं, तो फिर कैसे डील करें, तो इस टाइप से इन क्वेश्चंस को डील करा करो। आई होप ये क्लियर रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। ओके, बॉक्स ऑफ एक्स का फंक्शन, बॉक्स ऑफ एक्स आपको पता है बहुत ट्रेंडिंग में है। बॉक्स ऑफ एक्स के काफी क्वेश्चंस आते हैं और ऐसा टॉपिक है जो हर चैप्टर में घुस जाता है कहीं ना कहीं, हर चैप्टर के क्वेश्चंस को थोड़ा सा और अच्छा मजेदार बना देता है और इंटरेस्टिंग बना देता है। तो देखो समझते हैं कैसे डील करेंगे, एक अच्छा क्वेश्चन है। ओके, कैसे करोगे इंटीग्रेशन समझ लो इसको। बॉक्स ऑफ एक्स है, यहां पर देखो इसको e की पावर x और e की पावर माइनस वन लिख सकता हूं ऐसे, और ये e की पावर बॉक्स ऑफ x है, इसको मैं नीचे लिया है तो एक्सपोनेंट रूल से ऐसा हो जाएगा, है ना, और ये dx अपनी जगह, ये e को मैं बाहर ले गया ऐसा, कितना हो गया लिमिट जीरो से टेन था, जीरो टू टेन, और ये कितना हो गया dx upon box of x तो एक है ही, है ही सही अंदर। अब ऐसा थोड़ी नहीं बोलोगे बॉक्स ऑफ एक्स कांस्टेंट है तो बाहर निकाल दे, नहीं भैया कांस्टेंट नहीं है, जीरो से वन में जीरो देगा, वन से टू में वन देगा, अलग अलग लिमिट में अलग अलग दे रहा है, बाहर नहीं निकाल सकता। और नीचे क्या ई की power fraction part of x d x, ऐसा, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा ध्यान से समझो, इस टाइप के क्वेश्चंस काफी पूछे जा रहे हैं, बच्चे फंस जाते हैं बॉक्स और फ्रैक्शन देखकर। फ्रैक्शन के बारे में पता है आपको, ये पीरियोडिक फंक्शन है, पीरियोडिक फंक्शन है मतलब जीरो से वन में, वन से टू में इसकी वैल्यू हमेशा क्या आने वाली है, सेम आने वाली है। तो अपन ने लगाया थोड़ा सा दिमाग, कैसे, ई तो बाहर ही है, इस लिमिट को मैंने ब्रेक करा, जीरो से वन, जीरो से वन में बॉक्स क्या देगा जीरो, और ये ई की power fraction part of x as it is.
वन से टू में बॉक्स क्या देगा, वन, ई की power fraction part of x as it is. Similarly two से थ्री, टू से थ्री में बॉक्स क्या देगा, टू देगा, fraction part of x as it is. और लास्ट पार्ट क्या हो जाएगा, नाइन से टेन, नाइन से टेन में बॉक्स क्या देगा, नाइन, और fraction part of x as it is, है ना। अब देखो ध्यान से क्या होगा, आप खुद देखो ये कांस्टेंट है वन टू नाइन, ये तो मैंने बाहर निकाल दिया, थोड़ी देर के लिए सोचो, आप सोचने का काम है। वन टू थ्री नाइन ये सब मैंने बाहर निकाल दिए, निकल गए। हाँ, अब अंदर जो क्वांटिटी बची वो क्या है, वन अपॉन ई की power fraction part of x, यही बची सबके अंदर, वन अपॉन ई की power fraction part of x, ये बचेगा, कांस्टेंट बाहर आ गया। तो जीरो से वन, वन से टू, टू से थ्री, नाइन से टेन में क्या इसकी वैल्यू सेम होगी क्या? हाँ, वो पीरियोडिक फंक्शन है, उसका पीरियड वन है, तो हर वन यूनिट में जो एरिया आ रहा है वो सेम ही तो होगा। तो जीरो से वन, वन से टू और नाइन से टेन, इन सब में क्या होगा, सेम वैल्यू आएगी। तो आप क्या करो, उन सेम वैल्यू को कॉमन ले सकते हो। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, वन अपॉन ई की power fraction part of x d x zero से वन, इस तरीके से आप लिख सकते हो। और अंदर क्या बचेगा, ये जो बाहर आपने कांस्टेंट लिया वो जीरो वन से लेकर कहां तक आ गया, नाइन तक आ गया। बात आई समझ में बच्चों? यही इंपॉर्टेंट पार्ट है कि अंदर पीरियोडिक फंक्शन है, फंक्शन पीरियोडिक है तो इन सबसे अपन ने वो पार्ट कॉमन ले लिया क्योंकि उसका एरिया क्या आएगा, सेम आएगा, पीरियोडिक फंक्शन है। क्लियर है? तो चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये तो क्या हो गया, ये ई पहले से बाहर था, ये क्या हो गया, जीरो से नाइन है, जीरो का तो कोई लेना देना नहीं है, नाइन नेचुरल नंबर का sum n into n plus one by two. Integration की बात करूं जीरो से वन, कौन सा है, जीरो से वन, जीरो से वन में फ्रैक्शन पार्ट कैसे बिहेव करता है, y इक्वल्स टू एक्स की तरह, तो इसको क्या लिख सकता हूं, e की power minus x d x. ये लो, बस फिनिश कर लो। कितना हो गया है, फोर्टी फाइव ई हो गया। ई की पावर माइनस एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो गया, ई की पावर माइनस एक्स और माइनस वन से डिवाइड, ये माइनस इसको यहाँ दे दिया बाहर, और जीरो से वन इसी तरीके से। तो कितना हो गया है, minus forty five e, one डालोगे तो कितना हो गया, one by e, minus zero डालोगे तो कितना हो गया, वन। इस तरीके से यहां से आप ई एलसीएम ले लो, एलसीएम वाला इससे कट जाएगा और ये माइनस अंदर दे दो तो वन माइनस ई का क्या हो गया, ई माइनस। तो क्या आंसर आ गया, फोर्टी फाइव ई माइनस वन। ये लो, आई होप बच्चों क्लियर हुआ होगा, है ना। इस टाइप के क्वेश्चन बॉक्स वाले आजकल काफी आ रहे हैं, डेफिनेट इंटीग्रेशन वाले, इसको ध्यान रखो कैसे डील करना है। ओके, एक और अच्छा क्वेश्चन बॉक्स से रिलेटेड, बॉक्स के अंदर बॉक्स फंसा दिया, ध्यान से समझना।
Three to ten box of L N box of x, ऐसा अंदर भी बॉक्स है बाहर भी बॉक्स है, और लिमिट क्या है थ्री से लेकर टेन, मतलब बॉक्स में अगर थ्री डालूंगा तो एल एन के अंदर थ्री से वैल्यू आना स्टार्ट होगी। सही बात है, एल एन में वैल्यू थ्री से आना स्टार्ट होगी। चलो थोड़ा समझते हैं, एल एन वन कब देगा, जब मैं इसके अंदर ई डालूंगा। समझो प्योर ऑब्जर्वेशन वाला काम है, सोचने वाला, ठीक है। अब ये टू कब देगा एल एन, जब ये ई स्क्वायर हो जाएगा तब ये टू देने लग जाएगा। ई कितना होता है, ई होता है टू पॉइंट सेवन समथिंग, तो ई स्क्वायर, ई स्क्वायर कितना हो गया, टू पॉइंट सेवन को टू पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करो, नाइन और फोर फोर्टीन और फोर एटीन, और ये हो गया आपके पास फिफ्टी फोर, तो नाइन टू सेवन, ये हो गया सेवन पॉइंट टू नाइन। मतलब जब सेवन पॉइंट टू नाइन हो जाएगा तो ये टू देने लग जाएगा अप्रोक्स। सही बात है। अब थोड़ा सोचो, मैंने वैल्यू डाली थ्री, एल एन थ्री पर अभी लगभग क्या दे रहा होगा ये, ये थ्री पर दे रहा होगा वन पॉइंट समथिंग, क्योंकि टू पॉइंट सेवन से लेकर सेवन पॉइंट टू नाइन के जस्ट पहले तक ये वैल्यू क्या देगा, एक से दो के बीच में देगा। सोचो थोड़ा सा, बिल्कुल। तो मैं वैल्यू अगर इसमें तीन से चार डालता हूं तो ये क्या देगा, एल एन तीन, एल एन तीन का बॉक्स कितना आएगा आपको पता है, वन पॉइंट समथिंग आएगा, तो बॉक्स वन आएगा। और आगे जा, आगे जाके देखो, अगर बॉक्स चार हो गया तो एल एन चार, एल एन चार भी कितना आएगा, वन पॉइंट समथिंग आएगा, बॉक्स वन आएगा। अगर बॉक्स के अंदर फाइव हो गया, बॉक्स के अंदर बॉक्स की वैल्यू सिक्स आ गई, बॉक्स की वैल्यू सिक्स आ गई, एल एन सिक्स, एल एन सिक्स भी क्या देगा, वन पॉइंट समथिंग देगा, और फिर उसका बॉक्स क्या आ जाएगा, वन। अगर मैं सेवन डालूं तो यहां पर अगर आप बॉक्स की वैल्यू सेवन डाल दूं, बॉक्स ऑफ एक्स सेवन, तो एल एन सेवन क्या होगा, वो भी तो इससे छोटा ही है, वन पॉइंट समथिंग, तो बॉक्स वही आएगा। अच्छा, अगर मैं लिमिट एट ले लूं, एट तक, क्योंकि आपको पता है अगर मैं लिमिट सेवन से एट लूंगा तो भी बॉक्स तो उसको सेवन ही कर देगा, और सेवन ही कर देगा तो अभी भी वैल्यू एक से दो के बीच में आ रही नहीं आ रही है, बिल्कुल आ रही है, एक से दो के बीच में आ रही है, मतलब अभी भी ये वन ही दे रहा है। That's the important part. आठ तक ये क्या दे रहा है, वन ही दे रहा है। अब जैसे ही आप इसमें एट टू नाइन जाते हैं, है ना, एट टू टेन जाते हैं, तो एट टू टेन जाते ही जैसे एट टू नाइन जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, एट देगा, एट देगा तो फिर सेवन पॉइंट टू नाइन से जस्ट बड़ा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा तो वैल्यू टू से बड़ी आएगी और टू से बड़ी का बॉक्स टू आ जाएगा। क्लियर है बच्चों, इस तरीके से। अब ई क्यूब तक की तो बात ही नहीं करेंगे, वो तो क्वांटिटी बहुत आगे निकल गई है ना, तो बस इतना हो गया। तो कितना हो गया ये इंटीग्रेशन एक्स हो गया, एट माइनस थ्री यहाँ से आ जाएगा, यहाँ भी टू बाहर आ गया, एक्स हो गया, तो ये कितना हो गया टेन माइनस एट हो गया, कितना हो गया फाइव, और ये हो गया कितना हो गया टू टू फोर नाइन, आंसर आ गया।
आई होप बच्चों ये समझ में आया होगा। अच्छा क्वेश्चन है, सोचने वाला क्वेश्चन है, प्योर सोचना है, बॉक्स सबको आता है, बस थोड़ा सा ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, एनालिसिस करने वाला पार्ट। बॉक्स को एनालाइज करना था एलन के साथ किस तरीके से उसका आउटपुट मूव करता है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इंटीग्रेशन करना है आपको, है ना, काफी फेमस क्वेश्चन है, है ना। किस तरीके से इसका इंटीग्रेशन करते हैं वो समझते हैं। इंटीग्रेशन ऑफ, देखो नीचे जो लिखा हुआ है इसको मैंने इसको एज इट इज लिख लिया। वापस एक आईलेट का बेहतरीन क्वेश्चन है, क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, है ना। अब मुझे हिंट कैसे मिलेगी इस क्वेश्चन को करने की वो समझता हूं मैं, वो बताता हूं आपको। नीचे क्या लिखा हुआ है, x sine x plus cos x, इसको मैंने डिफरेंशिएट करा, किसको, x sine x plus cos x को। मैं थोड़ा अप्रोच डेवलप करने की कोशिश कर रहा हूं इस क्वेश्चन को करूं कैसे। तो मैंने x sine x plus cos x का डिफरेंशिएशन किया, क्या आएगा, एक्स को बाहर निकाला, साइन एक्स का कोस एक्स, फिर साइन एक्स को बाहर निकाला, एक्स का वन हो गया, और फिर कोस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स। तो मुझे ये पता लगा कि नीचे वाले का जो डिफरेंशिएशन है वो क्या आ रहा है, एक्स कोस एक्स आ रहा है। तो मैं ऊपर एक्स कोस एक्स बनाने की कोशिश करूं, तो मैंने एक्स कोस एक्स बना दिया। ऊपर तो क्या है, केवल एक्स स्क्वायर है, तो मुझे किससे डिवाइड करना पड़ेगा, कोस एक्स से। ये तो दो एक्स हो गए एक्स स्क्वायर वाले, और ये कोस एक्स से मैंने मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। बस यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। किस तरीके से, क्या अब आपको इसका इंटीग्रेशन आता है क्या? हाँ, इसको अगर आप t बोलेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन है dt, कैसे अभी करके देखा हमने यार। तो ये t बोलेंगे तो ये t बोलेंगे तो ये dt बन जाएगा, तो dt upon t square, one upon t square minus one by t integration आता है। तो आईलेट यूज कर लो। कैसे, ये पूरा फंक्शन कैसा फंक्शन हो गया, आ, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये सेकंड फंक्शन, ये क्या हो गया, फर्स्ट फंक्शन। क्लियर है? तो चलो करते हैं। फर्स्ट फंक्शन को बाहर निकालो, x बाई कोस एक्स, इस तरीके से। सेकंड फंक्शन का क्या करना है, इंटीग्रेशन। कैसे करोगे, इसको t बोलोगे, ऊपर वाला क्या हो गया dt, तो dt upon t square क्या होगा, माइनस वन बाई टी, तो कितना हो गया, minus one upon x sine x plus cos x, ये लो। फिर minus differentiation, u by v से डिफरेंशिएशन होगा। ऐसा लग रहा है यार कॉम्प्लेक्स होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। देखो ध्यान से कैसे, u by we से कैसे करोगे, डेनोमीटर का स्क्वायर, डेनोमीटर को बाहर निकाला, न्यूमरेटर का वन, न्यूमरेटर को बाहर निकाला, कोस एक्स का साइन एक्स, ऐसा। और ये इंटीग्रेशन एज इट इज वहां लिख दूं तो ये माइनस माइनस प्लस कर दें यहाँ पर, और वन अपॉन में क्या आ गया, x sine x plus cos x.
क्या देख पा रहे हैं क्वेश्चन कितना आसान हो गया? हाँ, ये पूरा पार्ट कैंसिल आउट हो गया, तो क्या आसान हो गया क्या? हाँ, ये तो सेक स्क्वायर बन गया। सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो गया, टेन एक्स, और प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन लगा दो, ये पार्ट यहाँ पर आ गया। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन था, बेहतरीन क्वेश्चन, काफी अच्छा क्वेश्चन था। हिंट कहाँ से मिली? इस वाले पार्ट को डिफरेंशिएट करके देखा, डिफरेंशिएशन क्या आ रहा, एक्स कोस एक्स, तो एक्स तो थे यहाँ पर दो, तो हमने क्या करा, कोस एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। तो आई होप ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा, ध्यान रखें इस टाइप के क्वेश्चंस को। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, काफी ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चंस में यही इंपॉर्टेंट अप्रोच होती है। आप लोगों ने भी देखा होगा कि नीचे डेनोमिनेटर से आप मैक्सिमम पावर को, हाईएस्ट पावर को वहां से निकालें। किस तरीके से समझते हैं, यहां पर आप देख पा रहे हैं ये न्यूमरेटर मैंने एज इट इज लिख दिया, x की पावर फाइव आप यहां से कॉमन लें, बाहर क्या है क्यूब है, तो बाहर आकर क्या हो गया x की पावर फिफ्टीन, सही बात है। तो यहाँ x की पावर फाइव कॉमन लिया तो कितना हो गया वन प्लस x की पावर माइनस टू और x की पावर माइनस फाइव, इस तरीके से, सही है। अभी x की पावर फिफ्टीन मैंने ऊपर दे दिया आपको। ऐसे काफी सारे क्वेश्चंस में करना रहता है, इस टाइप के क्वेश्चंस ध्यान रखें कैसे करते हैं, नीचे से हाईएस्ट पावर कॉमन ले लेते हैं। x की पावर फिफ्टीन से ऊपर डिवाइड किया, कितना हो गया टू, x की पावर माइनस थ्री, ये ट्वेल्व था और ये फिफ्टीन था, और ये नाइन और फिफ्टीन है तो कितना हो गया फाइव, x की power minus six d x, और अपॉन वाला पार्ट एज इट इज, ये लो, क्लियर है ऐसा। अब क्या करो, बस इस ब्रैकेट को टी बोल दो और देखो बनता है क्या, चेक कर लेते हैं। तो टू एक्स की power minus three plus, sorry bracket को टी बोलो, वन प्लस एक्स की पावर माइनस टू प्लस एक्स की पावर माइनस फाइव, क्या हो गया टी। करें डिफ्रेंशिएट, माइनस टू एक्स की पावर माइनस थ्री और ये माइनस फाइव एक्स की power minus six d x d t. क्या पूरा सेट खा गया क्या? हाँ बिल्कुल, बस माइनस कॉमन लेके आप उधर डाल दो, तो कितना हो गया ये माइनस का डी टी और अपॉन में क्या बन गया टी क्यूब, ये लो माइनस तो बाहर आ गया, टी की पावर माइनस थ्री क्या हो गया minus three plus one minus three plus one plus c, तो कितना हो गया ये वन बाई माइनस से माइनस कट गया वन बाई टू और ये हो गया t square plus c. T की वैल्यू आप ये उठा के ये डाल दीजिए। क्लियर बच्चों, आई होप ये समझ में आया होगा। सिंपल अप्रोच है, क्या करें नीचे से हाईएस्ट पावर कॉमन ले, न्यूमरेटर में ले जाए और देखें जो नीचे वाली टर्म है उसको टी मानने से ऊपर वाला डिफरेंशिएशन बन रहा है नहीं बन रहा है। क्लियर बच्चों, चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Limit n tends to infinite आ रहा है, है ना, क्या देखकर क्या ख्याल आएगा दिमाग में, लिमिट एज सम का क्वेश्चन। हमने आप लोगों के लिए लगभग सारे टॉपिक्स यहाँ पर कवर करने की कोशिश करी है, अपन ने सारे टॉपिक्स कवर किए भी है हमने काफी इसमें। तो ये लिमिट एज सम का क्वेश्चन है, कैसे करोगे बताइए, कॉन्सेप्ट पता है किस तरीके से करते हैं, चलो देखते हैं। सबसे पहले पावर वन बाई एन है, उसको जमीन पर लेकर आओ। कैसे लाएंगे, इस पूरी क्वांटिटी को मैंने बोल दिया एस के इक्वल है, क्या लेना पड़ेगा, लॉग लेना पड़ेगा। तो मैंने दोनों साइड लॉग ले लिया, एल एन एस कितना हो गया वन बाई एन ऐसा, और लॉग में ऐसा हो जाएगा, ये सारा का सारा अंदर लॉग में चला जाएगा, sine pi by two n sine two pi upon two n. देखो यहाँ सब जगह टू एन दिख रहे हैं आपको, यहाँ पर ही टू एन नहीं दिख रहे, तो एक काम करते हैं इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो नीचे कितना हो गया टू एन हो गया, तो ऊपर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू एन माइनस टू हो गया पाई, ऐसा। ये लो, अभी लॉग में सारे काई में है, प्रोडक्ट में, लॉग में सारे प्रोडक्ट में, तो इसको एडिशन में डाल देंगे अपन बिल्कुल लॉग की प्रॉपर्टी से, और फिर इस पर समीशन लगा सकते हैं क्या ऐसे, हाँ, एल एन साइन क्या बन जाएगा pi r by two n, बनेगा नहीं बनेगा, और आर की वैल्यू कहां से कहां तक है, वन से कहां तक जाएगी, टू एन माइनस टू तक। ये लो, सही है। इसी तरीके से करते हैं लिमिट एज सम का क्वेश्चन, बिल्कुल। तो आर बाई एन दिख रहा है, हाँ, इसको एक्स बोलते हैं, याद होगा आपको। वन बाई एन को क्या बोलते हैं, डी एक्स। लिमिट कैसे निकालेंगे, आर की वैल्यू कहां से कहां तक जा रही है, वन से टू एन माइनस टू। क्या करते हैं लिमिट निकालने के लिए, आर बाई एन निकालते हैं, है ना। इसको क्या लिख दोगे अलग अलग करके, two minus two by n. अब एन इनफाइनाइट डालूंगा तो ये जीरो आ रहा है, और एन इनफाइनाइट डालने पर ये टू आ रहा है, तो लिमिट क्या हो गई जीरो से टू। तो क्या बन गया ये एल एन एस, लिमिट हो गई जीरो से टू। ये क्या हो गया आपका पार्ट एल एन। आप क्या बोलोगे, आर बाई एन को क्या लिख दोगे, एक्स लिख दोगे, तो ये साइन कितना हो गया पाई बाई टू एक्स हो गया डी एक्स। क्लियर है, ये पाई बाई टू एक्स, ये इस तरीके से ब्रैकेट लगा देते हैं, ठीक है। क्या करोगे, थोड़ी हिंट तो मिल रही है। सबसे पहले क्या करो, पाई एक्स बाई टू को टी बोल दो ऐसा, तो डी एक्स कितना आ जाएगा two by pi d t ऐसा। तो टू बाई पाई को मैंने यहां से बाहर निकाल दिया, लिमिट लिमिट लगानी है अब इसकी, तो एक्स जीरो डालोगे तो टी जीरो हो गया, और एक्स अगर आप कितना डालोगे, एक्स यहाँ पर टू डालोगे तो ये पाई हो गया, और ये कितना हो गया L N sine t d t, ये लो, क्योंकि डी एक्स की जगह टू बाई पाई अपन ने पहले ही बाहर निकाल दिया था। ओके, ध्यान से देखो ये, अगर यहाँ पाई बाई टू होता, अगर पाई बाई टू होता तो डायरेक्ट इंटीग्रेशन आपने याद रख रखा होगा L N sine x zero to pi by two का क्या आता है, minus pi by two L N two. काफी इंपॉर्टेंट इंटीग्रेशन था, डायरेक्ट याद रखते हैं। तो लिमिट बस पाई बाई टू हो जाए, कर सकते हैं क्या पाई बाई टू? हाँ कर सकते हैं। कैसे? आप लिमिट को हाफ करना पड़ा होगा आप लोगों ने क्यून्स प्रॉपर्टी, आप इसमें पाई माइनस एक्स पुट करके देखें क्या वही क्वांटिटी आ रही है क्या? हाँ बिल्कुल। तो अगर मैं इस पाई को इस तरीके से लिखूं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करके, तो इस टू को आगे ला सकते हैं क्योंकि सेम बन रहा है। तो टू को आप आगे ले आओ, आगे लाओगे तो कितना बन गया ये फोर बाई पाई, ऐसा ही कितना बन गया, टू को आगे लाए फोर बाई पाई, और ये कितना हो गया जीरो से कितना हो जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, ये लो L N sine t d t. Clear बच्चों? अब देखो ये डायरेक्ट इसका इंटीग्रेशन पता है आपको क्या होता है, इसका integration minus pi by two L N two, minus pi by two L N two, ये है ना, डायरेक्ट याद रखते हैं इसको, जीरो से pi by two L N sine t का, एल एन कोस टी का और साइन टू टी का। पाई से पाई कट गया, टू से टू कट गया, तो ये माइनस टू है उसको उधर ले जाओ, तो ये कितना हो गया वन बाई फोर। इधर एल एन एस आ रहा है, L N one by four, गलती मत करना, आंसर नहीं है, आंसर क्या है एस है, तो एस कितना आ गया वन बाई फोर। क्लियर बच्चों? तो लिमिट एस सम का क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चंस अच्छे होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, एडवांस में भी इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके आगे बढ़ते हैं एक और लास्ट क्वेश्चन पर। डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है। यहाँ पर इनवर्स की टर्म आ रही है, एक्स की टर्म आ रही है, तो थोड़ा मैटर गड़बड़ लग रहा है कि यार इनवर्स भी आ रहा है, एक्स आ रहा है, दोनों एक साथ कैसे डील करेंगे। तो किसी तरीके से भगाएं, किसी को इनवर्स को भगाएं, कैसे भगा सकते हैं, tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है पाई बाई टू, भगाएं तो कोट इनवर्स लाएं यहाँ पर, कैसे लाएं, एक हिंट भी मिल रही है, क्या करो पुट कर दो एक्स की जगह वन बाई टी। क्यों? क्योंकि जब यह वन बाई टी होगा तो उसको आप क्या लिख देंगे, कोट इनवर्स लिख देंगे। और ये भी पता लग रहा है कि लिमिट को रिसिप्रोकल करने से यहाँ लिमिट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस ऊपर नीचे ही तो हो रही है, वो तो अपन एडजस्ट कर लेते हैं, सही है ना। तो हिंट मिल रही है यहाँ पर, क्या करें, put x equals to one by t, तो डी एक्स कितना हो जाएगा minus one by t square d t. Okay तो क्या हो जाएगा, इसको मैंने आई बोल दिया इसी तरीके से, है ना, तो मैं इसको आई बोल देता हूँ। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, सबसे पहले लिमिट उल्टी हो जाएगी, वन बाई टू का टू हो गया, टू का वन बाई टू हो गया, टेन इनवर्स एक्स की जगह क्या डाल दिया वन बाई टी, यहाँ पर भी एक्स की जगह वन बाई टी पुट कर दूं ऐसे, एक्स की जगह वन बाई टी है, सही है। और ये minus one by t square है तो ये माइनस यहाँ लिख दिया और ये one by t square d t, सही है बच्चों। अब क्या करो, ये माइनस तो लिमिट को दे दो ताकि इनको वापस सेम एडजस्ट कर दो, तो माइनस तो मैंने लिमिट को दे दिया वन बाई टू से टू, यहाँ से टी स्क्वायर एलसीएम लिया तो उस टी स्क्वायर से वो टी स्क्वायर कट गया, और tan inverse one by two को क्या कोट इनवर्स टी लिख सकते हैं क्या? हाँ, क्योंकि टी एक पॉजिटिव क्वांटिटी, कोई दिक्कत नहीं, लिखा जा सकता है। यह टी स्क्वायर एलसीएम लेंगे, क्या बन गया, T square plus T plus one, ये लो, सही है। और ये टी स्क्वायर एलसीएम वाला इससे कट ही गया, कैंसिल आउट। अब दोनों को क्या कर दो, दोनों को ऐड कर दो, ये वाला और ये वाला, इक्वेशन वन इक्वेशन टू, दोनों को ऐड कर दे तो ये आई था, ये भी आई था, कितना हो गया टू आई। एलसीएम तो दोनों का सेम आ जाएगा, टी को एक्स लिख दो, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, प्रॉपर्टी नंबर वन। और tan inverse x plus cot inverse x क्या हो गया, पाई बाई टू, ये पाई बाई टू उधर ले लिया, कितना हो गया वन बाई टू से टू, कितना हो जाएगा वन अपॉन क्या बचा है टी स्क्वायर, ओके यहाँ माइनस आएगा है ना, T square minus T plus one, ठीक है। कैसे सोल्व करते हैं ऐसा इंटीग्रेशन, होल स्क्वायर बनाते हैं, किससे मल्टी, किसके ऐड सब्ट्रैक्ट करें, one by four minus one by four, ऐसा। ये इसको टू को इधर डाल दो चाहे तो, कितना हो गया ये I is equals to two को इधर डिवाइड में डाल दिया पाई बाई फोर, जीरो से सॉरी वन बाई टू से कितना है टू है, क्या बन गया है ध्यान से देखो इसको, डी टी अपॉन, ठीक है, क्या बन गया है आपके पास डी टी अपॉन, क्या लिख सकते हो इसको टी, ये वाला part T square minus T और प्लस वन बाई फोर, क्या बन जाएगा ये T minus one by two का होल स्क्वायर, ऐसा, और plus one minus one by four कितना हो गया three by four, three by four मतलब रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, ये लो, क्लियर है। तो थोड़ी सी जगह कम पड़ रही है, इसको मैं आगे लिख देता हूँ। I is equal to कितना आ रहा है अपना पाई बाई फोर, लिमिट क्या आ रही है वन बाई टू से टू, डी एक्स अपॉन, है ना, क्या बन रहा है ये टी माइनस हाफ का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर, ऐसा, सॉरी डी एक्स नहीं डी टी है, ओके। तो क्या बन रहा है ये, कौन सा फॉर्मूला बन रहा है टेन इनवर्स वाला, तो बस लगा दो यार, पाई बाई फोर कितना हो गया one by A, one by A करेंगे तो ये तो बाहर आ गया टू बाई रूट थ्री इस तरीके से, सही है। और टेन इनवर्स क्या हो जाएगा T minus one by two upon root three by two, इस पर लिमिट पुट करनी है वन बाई टू से टू, ये लो, यहाँ पर ये कितना हो गया, कट कर दो इसे, तो ये हो गया पाई, और यहाँ पर कितना आ गया, कट हो जाएगा तो टू रूट थ्री आ गया, क्लियर है। यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो आप, थोड़ा सा इसको एक काम करो सिंप्लीफाई कर लो पहले, टी एल टू एलसीएम लेके two T minus one upon root three, अब थोड़ा ठीक दिख रहा है बस। अब यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो, कितना हो गया pi upon two root three, यहाँ टू पुट करोगे तो कितना हो गया, four minus one three, root three हो गया, टेन इनवर्स रूट थ्री कितना हो गया, sixty degree. One by two put करने पर जीरो हो गया है। क्लियर है? तो कितना बन गया ये, pi square upon two root three बन गया। क्लियर है? ये वैल्यू किसके इक्वल गिवन है, लेमडा के इक्वल गिवन है, ऐसा। क्लियर है? अब इसके बाद आप फर्दर यहाँ से इसकी वैल्यू निकाल ही लेंगे। तो आई होप बच्चों आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अच्छा क्वेश्चन था, हिंट समझनी थी यहाँ पर कि किस तरीके से आप आ, पुट करें एक्स को वन बाई टी, वही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। क्लियर बच्चों? आई होप आप लोगों ने ये सेशन एंजॉय किया होगा। आप लोग हमारे साथ लाइव बने रहिए। अब ऋषि सर आने वाले हैं जो आपको केमिस्ट्री का जो एक इम्पोर्टेंट पार्ट है वो यहाँ पर कवर करेंगे। Thank you.
स्वागत है बच्चों आज के JEE Mail के सेशन में। और जैसा आपको पता है कि हम हर हफ्ते आपके लिए लेके आते हैं JEE Mail का सेशन, जिससे कि आपका जो अपकमिंग JEE mains का एग्ज़ाम है वो आसान हो जाए। और अभी इस सीक्वेंस में अभी आपने देखा कि मैथमेटिक्स का JEE Mail का सेशन कंप्लीट हुआ है और अब मैं केमिस्ट्री का JEE Mail का सेशन आपके लिए लेके आया हूँ, जिसमें से आज का जो चैप्टर है वो है थर्मोडायनेमिक्स। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत सारे सवाल हर साल ऑलमोस्ट JEE mains और एडवांस दोनों में पूछे जाते हैं। तो इस चैप्टर के कुछ अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन मैं आपके सामने लाया हूं, जिससे कि आपका पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो जल्दी से रिवाइज हो जाए। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और शुरू करते हैं थर्मोडायनेमिक्स। और थर्मोडायनेमिक्स का पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे लिखा है कि 4.8 ग्राम ऑफ कार्बन डायमंड है, मतलब आपने कार्बन का डायमंड फॉर्म लिया है। बोला on complete combustion evolve 158.2 kilogram heat. इसके 4.8 ग्राम के कंबशन से जो हीट रिलीज हो रही है डेल्टा एच, वो कितना है, that is a 158.2 kilo joule. ये 4.8 ग्राम के कंबशन से रिलीज हीट है। तो आप इसके 1 मोल के कंबशन से रिलीज हीट निकाल सकते हैं। इसके 1 मोल मतलब इसके 12 ग्राम से कितनी हीट रिलीज होगी वो आप निकाल सकते हैं। और 4.8 ग्राम से अगर इतनी रिलीज हो रही है तो 12 ग्राम से आपको निकालेंगे तो आप आसानी से यूनिटरी मेथड को लगाएंगे और 12 ग्राम से कितनी रिलीज होगी वो आप सॉल्व कर लेंगे और वो आएगी लगभग 395.5 यहाँ से किलो जूल। ये 12 ग्राम कार्बन डायमंड से रिलीज हीट है, that is a 1 mole carbon से डायमंड का जब कंबशन करा रहे हैं तो 395.5 किलो जूल हीट रिलीज हो रही है। ये तो पहली लाइन का मतलब है। दूसरी लाइन में कह रहा है the standard heat of formation of gaseous carbon is 725। दूसरी चीज आपको दिया है कि gaseous standard heat of formation of gaseous carbon, मतलब गैसियस कार्बन बन रहा है और स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन की बात कर रहा है, तो कार्बन का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो ग्रेफाइट होता है, यानी कि ग्रेफाइट से कार्बन गैस बन रहा है। यानी कि दूसरी बात दी है कि कार्बन ग्रेफाइट से जो कार्बन गैस बन रहा है ये heat of formation of gaseous carbon है, और इसके लिए जो हीट जो डेल्टा एच गिवन है वो दिया है 725 किलो जूल।
यानी कि heat of formation of carbon gas from carbon graphite given है 725 किलो जूल। तो the energy required for the following process are, कुछ प्रोसेस है उसके लिए एनर्जी पूछ रहा है कितनी एनर्जी चाहिए, और साथ में आपको क्या दिया है, heat of combustion of carbon दिया है, heat of combustion of carbon दिया है। तो एग्जैक्टली ये जो कंबशन दिया है standard heat of combustion, standard heat of combustion of carbon का मतलब कार्बन ग्रेफाइट का कंबशन हो रहा है, तो कार्बन ग्रेफाइट का जो कंबशन है उसकी रिएक्शन लिखोगे तो कार्बन ग्रेफाइट प्लस O2 और इससे क्या बन रहा है, CO2 बन रहा है, राइट। और इसके लिए जो हीट ऑफ कंबशन है वो आपको गिवन है डेल्टा एच, और वो कितना है minus three ninety three point five kilo joule, ये वैल्यू आपको गिवन है। ये डेटा दिया है, इतनी बातें तो सवाल में गिवन है। और आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे पूछ रहा है कि कार्बन ग्रेफाइट से जब कार्बन गैस बन रहा है, यानी कि कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस बन रहा है, ये रिएक्शन, तो इसके लिए पूछ रहा है कि डेल्टा एच क्या होगा। कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस, इसके लिए डेल्टा एच पूछ रहा है। दूसरा, कार्बन डायमंड से जब कार्बन गैस बन रहा है तो उसके लिए डेल्टा एच क्या होगा। इसका मतलब है कि कार्बन डायमंड से कार्बन गैस बन रहा है तो इसके लिए डेल्टा एच की वैल्यू क्या होगी, ये आपका क्वेश्चन है, राइट। तो अगर आप देखिए तो इतने डेटा दिए हैं और ये दो बातें पूछी जा रही हैं। तो कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस जो बन रहा है, ये वाला कार्बन ग्रेफाइट से जो कार्बन गैस बन रहा है उसके लिए डेल्टा एच क्या है, है ना। तो आपको ये क्लियरली दिख रहा है, यहाँ पे देखिए ये जो पहली वाली रिएक्शन है कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस जो बन रहा है उसके लिए डेल्टा एच 725 किलो जूल दिया है। इसका मतलब है कि ये तो डायरेक्ट आ गया, पहला वाला तो आपको डायरेक्ट मिल गया, दैट इज अ 725। तो कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस बनने की जो एंथैल्पी है वो 725 है, यानी कि पहला ऑप्शन आपको मिल गया। अब अगर आप यहाँ पे देखिए तो चार ऑप्शन है, चार में सब ये दो ऑप्शन बच रहे हैं, जिसमें पहला ऑप्शन तो आपको मिल गया 725। अब इन दो में सेकंड ऑप्शन देखना है कि यहाँ 727 है, यहाँ 723 है, यानी कि दूसरे ऑप्शन पे आते हैं कि कार्बन डायमंड से जब कार्बन गैस बन रहा है तो डेल्टा एच क्या होगा। अब आपको इसमें थोड़ा सा आगे ले चलूंगा मैं, ये चीज आपको अगर निकालनी है तो इन सारी रिएक्शन को आपको यूज करना है। कार्बन डायमंड से कार्बन गैस वाली रिएक्शन आपको चाहिए। अब आप देखिए, एक तो कार्बन डायमंड का कंबशन दिया है, ये जो आपने निकाला है, तो हम इस रिएक्शन को थोड़ा से आगे ले चलते हैं। कार्बन डायमंड का कंबशन, कार्बन डायमंड का कंबशन O2, इससे बनेगा CO2, और ये इसके लिए डेल्टा एच वैल्यू गिवन है, और कितनी गिवन है यहाँ पे देखिए, ये आ रही 395.5, यानी कि ये आएगा 395.5 किलो जूल। एक वैल्यू ये है, ठीक। फिर आते हैं पीछे देखिए, दूसरी बात आपको क्या दिया है, कार्बन ग्रेफाइट का जब कंबशन हो रहा है तो ये दिया है, कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस बन रहा है तो ये दिया है। तो कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस जब बन रहा है तो वो 725 है। चलिए देखते हैं, तो यहाँ से कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस बन रहा है और इसके लिए डेल्टा एच 725 है, ये लिख लिया आपने, ठीक। अच्छा ये देखिए कंबशन है, तो कंबशन हमेशा एक्सोथर्मिक है, तो इसको माइनस में लेके चलेंगे, माइनस थ्री नाइनटी 5.5। फिर आगे आते हैं, पीछे आते हैं, तो पीछे देखिए तो यहाँ पे एक और चीज दिया है, कार्बन ग्रेफाइट के कंबशन, ये है माइनस थ्री नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे देखिए कार्बन ग्रेफाइट का जो कंबशन है वो माइनस थ्री नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव है, तो कार्बन ग्रेफाइट का कंबशन जो हो रहा है ओ टू, ये इससे बन रहा है सी ओ टू, और इसके लिए डेल्टा एच क्या है माइनस थ्री नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव, ये वैल्यू गिवन है, ठीक है। अब आपका जो टारगेट है और क्या चीजें दी हैं वो देखिए, यहाँ पे ये इतना जो डेटा है वो आपने ये डेटा लिख लिया, ये डेटा लिख लिया, ये डेटा लिख लिया। आपको ये चाहिए कि कार्बन डायमंड से जब कार्बन गैस बन रहा है तो उसके लिए वैल्यू क्या होगी। तो चलिए देखते हैं कि कार्बन डायमंड से कार्बन गैस, कार्बन डायमंड से कार्बन गैस बन रहा है, इसके लिए डेल्टा एच क्या होगा, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, कार्बन डायमंड से कार्बन गैस बन रहा है तो कार्बन डायमंड आपको यहाँ मिल रहा है, कार्बन गैस यहाँ मिल रहा है, तो इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें, यानी कि अगर हम इक्वेशन नंबर इसे वन माने, इक्वेशन नंबर टू और इसे इक्वेशन नंबर थ्री माने, राइट। तो इक्वेशन नंबर वन और टू को अगर हम ऐड कर दें, वन प्लस टू, ये दोनों ऐड कर दीजिए तो कार्बन डायमंड ये सब ऐड हो जाएगा। और इसके बाद आप देखिए जब आप इसको ऐड करेंगे तो डायमंड से गैस मिल जाएगा, लेकिन ये और ये एक्स्ट्रा मिलेगा और इधर से ये एक्स्ट्रा मिलेगा, तो इसे इक्वेशन नंबर थर्ड से सब्सट्रैक्ट कर दीजिए, आपको डायरेक्ट यही वाली रिएक्शन मिल जाएगी जो यहाँ पे दिया है, यानी कि वन और टू को ऐड करिए और थ्री के साथ सब्सट्रैक्ट कर दीजिए। तो इक्वेशन नंबर वन कितना है, minus three ninety five point five plus equation number two कितना है, that is a seven twenty five minus, अब इसको माइनस करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री नाइन्टी थ्री पॉइंट फाइव, ये आ गया। इस पूरी वैल्यू को आप सॉल्व करो और पूरी वैल्यू को सॉल्व करोगे तो वैल्यू आ जाएगी 723 और यही आपका फाइनल आंसर है, यानी कि कार्बन डायमंड से कार्बन गैस बनेगा तो 723, यानी कि यहाँ पे आते हैं तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, थ्री सही है, यानी कि कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन गैस के लिए डेल्टा एच डायरेक्ट आपको दिख रहा है और कार्बन डायमंड से कार्बन गैस के लिए वैल्यू 723 होगी, यानी कि इसका पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ये था बच्चों आपका पहला क्वेश्चन जो मैंने सॉल्व कराया, और अब आपको ले चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं दूसरा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, ध्यान से देखिएगा। बोल रहा है a reversible isothermal evaporation of 90 gram water, 90 gram water है, 90 ग्राम वाटर का मतलब 5 मोल वाटर है, right. 5 mole water is carried out at 100 degree Celsius. यहाँ पे टेम्परेचर दिया 100 डिग्री मतलब 373, 373 केल्विन, ठीक। Heat of evaporation of 9.72 kilo calorie per mole, एक मोल वाटर का हीट ऑफ वेपराइजेशन इतना है 9.72 किलो कैलोरी पर मोल, यानी कि जब एक मोल वाटर यानी कि वाटर लिक्विड से जब वाटर गैस बन रहा है, राइट, तो इसके लिए पर मोल के लिए डेल्टा एच कितना है 9.72 किलो कैलोरी, ठीक, ये दिया है। आपके पास टोटल वाटर कितना है 5 मोल, तो 5 मोल का इवेपोरेशन कराओगे तो नेट डेल्टा एच कितना आ जाएगा, डेल्टा एच नेट अगर आप निकालोगे तो 9.72 इंटू फाइव किलो कैलोरी, आपकी ये वैल्यू आएगी। आप इस पूरी वैल्यू को सॉल्व करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली ये वैल्यू आएगी 48,600 कैलोरी। ये आ गया टोटल डेल्टा एच, है ना। This is for the 5 mole water. 5 mole water के लिए डेल्टा एच ये है। अब कह रहा है कि assuming, assuming water vapour to behave like an ideal gas, what is the change in internal energy of the system, यानी कि आपसे डेल्टा ई पूछा जा रहा है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी। तो इंटरनल एनर्जी के चेंज का फार्मूला लगाइए। यहाँ से आपको पता है जो डेल्टा एच होता है वो होगा डेल्टा ई प्लस यहाँ से डेल्टा एन आर टी, ये वैल्यू आ गई। आपका टारगेट है डेल्टा एच, आपको पता है वो कितना आ रहा है 48,600 किलो कैलोरी। डेल्टा ई आपको निकालना है, डेल्टा एन की वैल्यू, डेल्टा एन ये 5 मोल आपने लिया है, 5 मोल वाटर है, तो इधर ये टोटल 5 है, इधर 5 है, लेकिन ये लिक्विड और गैस है तो डेल्टा एन में गैस के मोल लिए जाते हैं, तो डेल्टा एन होगा moles of product minus reactant, reactant में गैस 0 है, आर की वैल्यू कैलोरी में लगभग 2 होती है और टेम्परेचर 373 है। इस पूरी वैल्यू को सॉल्व करना है और जैसे ही इस पूरी वैल्यू को सॉल्व करेंगे आपको यहाँ से डेल्टा ई की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ से आप डेल्टा ई फाइंड कर लेंगे और वही फाइनल आपका आंसर होगा। तो यहाँ से आप डेल्टा ई निकालेंगे और सॉल्व करेंगे, इस पूरे डेटा को आप इस तरफ लाएंगे, इसको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर थर्ड मिलेगा, that is a 44.87 kilo calorie. और इस तरह से इस पूरे प्रोसेस की चेंज इन इंटरनल एनर्जी की वैल्यू होगी 44.87 किलो कैलोरी। तो बच्चों चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है वो ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द रिएक्शन 3O2 से 2O3 बन रहा है इज एंडोथर्मिक, यानी कि प्रोसेस इसके लिए डेल्टा एच पॉजिटिव है, यानी कि कुल मिला के आपसे ये कहा जा रहा है कि जब 3O2 से यहाँ पे 3O2 से O3 का फॉर्मेशन हो रहा है और इसके लिए डेल्टा एच पॉजिटिव है, यानी कि एंडोथर्मिक प्रोसेस है। एंडोथर्मिक का मतलब O2 से O3 बनने में हीट एब्जॉर्ब हो रही होगी। हीट एब्जॉर्ब होने का मतलब है कि यहाँ पर जो बॉन्ड होगा वो स्ट्रांग बॉन्ड होगा, है ना, क्योंकि स्ट्रांग बॉन्ड को तोड़ने के लिए हीट एब्जॉर्ब हुई होगी, तो O2 का जो बॉन्ड है वो O3 से ज्यादा स्ट्रांग होगा, right. So what can be concluded about the average energy per bond of O2 and O3। तो O2 और O3 की बॉन्ड एनर्जी के बारे में पूछ रहा है, तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि हीट अगर एब्जॉर्ब हो रही है तो इसका मतलब O2 का बॉन्ड स्ट्रांग है, और O2 का बॉन्ड अगर स्ट्रांग है इसका मतलब इसे तोड़ने के लिए आपको ज्यादा एनर्जी चाहिए, तो O2 की जो बॉन्ड एनर्जी है वो O3 से ज्यादा होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन में, यहाँ पे ऑप्शन क्या कह रहा है, the average energy per bond in O2 is greater than than O3। बिल्कुल सही ऑप्शन है, पहला ही ऑप्शन होगा, क्योंकि O2 की बॉन्ड एनर्जी O3 से ज्यादा है, क्योंकि हीट एब्जॉर्ब हो रही है, तो इसका मतलब है कि इसका पहला ही ऑप्शन सही है कि एवरेज जो बॉन्ड एनर्जी है या bond dissociation energy of O2 जो है वो O3 से ज्यादा होगी, इसका मतलब है कि इसका पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ये था ये क्वेश्चन। फिर आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मैं हर तरह की वैरायटी के क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन आपको डिफरेंट लगेगा, जिससे पूरी थर्मोडायनेमिक्स आपकी रिवाइज हो जाएगी। तो चलिए बच्चों ले चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन क्या है वो ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है the amount of heat required to raise the temperature of 1 mole, moles 1 है, One mole diatomic gas, gas diatomic है बाई वन डिग्री सेल्सियस, यानी कि डेल्टा टी टेम्परेचर में चेंज आ रहा है वन डिग्री सेल्सियस का, यानी कि डेल्टा टी वन डिग्री सेल्सियस है। At constant pressure is sixty kilo calorie, यानी कि कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट एब्जॉर्ब हो रही है एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने के लिए एक मोल डायटोमिक गैस का वो 60 किलो कैलोरी, मतलब यहां से क्यूपी दिया है और क्यूपी कितना है 60 कैलोरी। अच्छा, अगर आप ध्यान से देखिए तो जो क्यूपी होता है, यहां से जो सीपी होता है वो होता है QP upon N delta T, ये वैल्यू होती है। और अगर आप देखिए तो क्यूपी कितना है 60, एन की वैल्यू वन है और डेल्टा टी भी वन है, यानी कि ये डायरेक्ट आ गया 60, सीपी की वैल्यू 60 आ गई है, ठीक है। और वैसे भी कांस्टेंट प्रेशर पर जो हीट एब्जॉर्ब होती है वो सीपी के बराबर होती है पर मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर पर डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने के लिए। तो बोल रहा है the amount of heat which goes as internal energy of gas is nearly, तो आपसे पूछ रहा है कि इंटरनल एनर्जी में चेंज डेल्टा ई क्या होगा। और डेल्टा ई जो है अगर आप देखिए तो जो डेल्टा ई है वो N C V delta T होता है, right, N C V delta T. अच्छा, एन वन है सीवी और डेल्टा टी भी वन है, तो यानी कि डेल्टा ई सीवी के बराबर होगा। तो सीपी दिया है, सीवी पूछ रहा है, गैस आपकी डायटोमिक है तो सीपी और सीवी का रेशियो ले लीजिए, सीपी बाई सीवी, ये रेशियो देखिए, सीपी जो होता है डायटोमिक के लिए सेवन बाई टू आर और सीपी होता है फाइव बाई टू आर. यहां से इस पूरे इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, कुल मिला के वैल्यू सेवन बाई फाइव बचेगी। आपको सीवी निकालना है तो आप यहां से सीवी निकाल लीजिए, सीवी कितना आ जाएगा five by seven into CP, और ये वैल्यू है फाइव बाई सेवन और सीपी आपका कितना दिया है सिक्सटी दिया है। आप इस पूरे इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, आप सॉल्व करोगे आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा और यहां से आप आसानी से कैलकुलेशन करोगे और फाइनल आंसर आपका थर्ड आएगा 42.85, यहां रख दोगे और ये आया 42.85। और इस तरह से ये हमारा अगला क्वेश्चन था जहां पे सीपी और सीवी को रिलेट करके heat at constant pressure, heat at constant volume की बात की गई। तो ये वाला क्वेश्चन का आंसर ये तो और अच्छा सवाल है कि सीपी दिया है और सीवी पूछ रहा है, गैस डायटोमिक है तो आपने रेशियो का यूज किया। फिर आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बच्चों, और अगला जो क्वेश्चन है वो आपके सामने आया है, ध्यान से देखिएगा। ये क्वेश्चन बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी को लेकर है, बंध वियोजन ऊर्जा को लेकर। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, A B, A two and B two are the diatomic molecules. तीन मॉलिक्यूल्स है, एक है ए बी, एक है आपका ए टू और एक है B two. The bond enthalpy of A two, A B and B two are in the ratio one is to one is to point five. इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ratio one is to one is to point five है, मतलब ए टू की बॉन्ड एनर्जी वन है, ए बी की वन है और बी टू की पॉइंट फाइव है। तो अगर हम मान लेते हैं कि ए टू की बॉन्ड एनर्जी एक्स है, सपोज एक्स है, ठीक है, तो जो ए बी है उसकी भी एक्स होगी, मतलब ये भी एक्स हो गया, ठीक। और बी टू कितना है, पॉइंट फाइव है, तो इसका कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव एक्स हो जाएगा, हमने ये मान लिया।
आपसे पूछ रहा है the enthalpy of enthalpy of formation of A B from A two and B two is minus hundred. एक और चीज दिया है, enthalpy of formation of A B, मतलब ए बी का फॉर्मेशन हो रहा है, किससे हो रहा है, ए टू और बी टू से, तो ये होगा half A two plus half B two. Enthalpy of formation का मतलब है कि इसके वन मोल का फॉर्मेशन हो रहा है। इसके लिए आपको डेल्टा एच की वैल्यू गिवन है, वो कितना है, माइनस हंड्रेड किलो जूल। ये वैल्यू दी है माइनस हंड्रेड किलो जूल, ये वैल्यू आपको दिया है। अब क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, what is the bond enthalpy of A two in kilo joule, right. Bond enthalpy of A two पूछ रहा है, इसका मतलब है कि आपसे एक्स की वैल्यू पूछी जा रही है, ये बॉन्ड एंथैल्पी एक्स की वैल्यू। अब अगर कोई भी रिएक्शन दी है तो बॉन्ड एनर्जी के टर्म्स में हीट ऑफ रिएक्शन लिखा जा सकता है। हीट ऑफ रिएक्शन होता है bond energy of reactant minus product. Bond energy of reactant का मतलब हाफ ए की bond energy plus half B B की बॉन्ड एनर्जी, ये रिएक्टेंट हो गया, minus bond energy of product यानी कि ए बी की बॉन्ड एनर्जी। अब ये सारी वैल्यू आपको रखनी है। डेल्टा एच आपको दिया है माइनस हंड्रेड, ये वैल्यू हाफ, ये हो जाएगी एक्स, और ये होगा half into point five x, क्योंकि ये पॉइंट फाइव है बी टू का, आप यहाँ से देखो, माइनस ए बी का कितना है, एक्स है। इस पूरे इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है और फाइनली आपको यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लेनी है और वही आपका आंसर हो जाएगा। You will find out the value of x. अगर आप देखो तो यहाँ से ये हाफ एक्स है, ये माइनस एक्स है और ये पॉइंट फाइव एक्स। इसको सॉल्व करिए, एक्स निकालिए और फाइनल आपका आंसर आ जाएगा। और इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर 16 का सोल्यूशन था। तो ये बॉन्ड एनर्जी को लेकर हमने सवाल लगाया है और बॉन्ड एनर्जी के डेटा को यूज किया है, energy of reactant minus product से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया है और इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे फिनिश होता है। आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है बेटा, चलिए देखते हैं। अगले क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये भी थर्मोडायनेमिक्स का अच्छा सवाल है, साइक्लिक प्रोसेस को लेकर बना हुआ सवाल है जिसमें वर्क और साइक्लिक प्रोसेस की ओवरऑल बात आपसे की गई है। अब आप यहाँ पे देखिए, बोल रहा है कि an ideal gas is taken throughout the cycle A B C, मतलब ए से बी, ये ए से बी और बी से सी, ये पूरा साइकिल है। इस साइकिल के थ्रू एक प्रोसेस हो रहा है, ठीक। बोला है कि इफ, यहां से देखिए, बोला if the net heat supply to the gas in cycle is 5 joule, इस पूरे प्रोसेस में जो हीट दी जा रही है वो 5 जूल की है, राइट, यानी कि जो क्यू टोटल है वो 5 जूल है, ये है आपका 5 जूल, ठीक। The work done by the gas, आपसे पूछा the work done by the gas in the process C to A, जब सी से ए जा रहा है प्रोसेस तो वर्क डन क्या होगा, मतलब सी से लेकर ए तक ये जो प्रोसेस है इसका वर्क डन क्या होगा। तो सबसे पहली बात देखिए, अगर कोई भी प्रोसेस साइक्लिक होता है, किसी भी साइक्लिक प्रोसेस के लिए कुछ पॉइंट है, जब प्रोसेस साइक्लिक होता है तो साइक्लिक प्रोसेस के लिए पहली चीज इंटरनल एनर्जी डेल्टा ई में चेंज जीरो होता है। किसी भी साइक्लिक प्रोसेस का नेट चेंज जीरो होता है। तो यहां से फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से Q बराबर होता है delta E minus W। Delta E zero है, ये फाइव है, ये जीरो है, ये माइनस डब्ल्यू, यानी कि W आएगा माइनस फाइव जूल, यानी कि जो टोटल वर्क है वो माइनस फाइव जूल है। टोटल वर्क आ गया। अब जो टोटल वर्क है वो माइनस फाइव जूल का होगा। अब टोटल वर्क होगा क्या, यहां से देखिए जो W टोटल है अगर आप वो निकालिए, है ना, तो W टोटल जो है वो W A to B plus W B to C plus W C to A, ये आपका है W C to A। अब आप देख लीजिए W टोटल आपके पास पता है माइनस फाइव जूल है, W A to B यानी कि A से B तक जा रहे हैं तो P delta V minus P delta V formula होता है वर्क का। प्रेशर कितना है टेन और डेल्टा V कितना होगा टू माइनस वन, ये ये आ गया आपका टोटल। फिर यहां से देखिए W B to C पे आइए, अच्छा B से लेकर C तक यहां वॉल्यूम कांस्टेंट है, ये V का एक्सिस है, V कांस्टेंट है तो वर्क डन जीरो होगा। फिर आपसे पूछ रहा है W C to A, यहां से W C to A निकालना है, बस आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है और आपको आंसर मिल जाएगा W C to A। यहां से अगर आप टोटल वैल्यू को फाइंड करिए तो ये वैल्यू कितनी है माइनस टेन, ये है माइनस फाइव। इस पूरे इक्वेशन को आप सॉल्व कर लेंगे और आपको finally W C to A मिल जाएगा। और यहां से आप W C to A की वैल्यू फाइंड कर लेंगे और W C to A की वैल्यू, अच्छा एक और चीज है कि ये पूरा का पूरा क्लॉकवाइज साइक्लिक प्रोसेस है, है ना। क्लॉकवाइज साइक्लिक प्रोसेस में W C to A पूछा जा रहा है तो ये पूरी वैल्यू को आप सॉल्व करेंगे और फाइनली ये वैल्यू माइनस फाइव जूल आएगी और इस तरह से आपका जो आंसर है that is a minus five joule और ये आपका ऑप्शन हो गया, ये आपका क्वेश्चन हो गया और इस तरह से आप क्वेश्चन का सोल्यूशन दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन था। फिर आते हैं आपका क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। एटीन पे आइए, यहाँ पे देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर एटीन को आपको समझना पड़ेगा क्योंकि ये एंट्रोपी को लेकर सवाल है और कई बार एंट्रोपी को लेकर सवाल पूछा जाता है, अच्छा सवाल पूछा जाता है, तो इसको बहुत ध्यान से समझना है। क्वेश्चन कह रहा है the maximum entropy of mixing occur when hexane and heptane are mixed respectively in the proportion. बोला जा रहा है हेक्सेन, हेक्सेन होता है क्या सी सिक्स एच फोर्टीन और हेप्टेन ये है सी सिक्स एच फोर्टीन, हेप्टेन होगा सी सेवन एच सिक्सटीन, इन दोनों को मिक्स किया जा रहा है। तो बोल रहा है कि मैक्सिमम एंट्रोपी कब मिलेगी। अच्छा देखिए इसका जो मोलर मास है वो कितना हो जाएगा 86 हो जाएगा, इसका जो मोलर मास है वो कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा, ठीक है, ये मोलर मास है। अब बोला कि दोनों को मिलाया तो मैक्सिमम एंट्रोपी कब होती है, तो देखिए मैक्सिमम एंट्रोपी तब होती है जब दोनों के इक्वल मोल्स मिलाए जाते हैं। ये हमेशा याद रखना कि जब दोनों के मोल्स इक्वल होंगे, इक्वल मोल में जब मिक्सिंग होती है इक्वल मोल्स, तो मैक्सिमम एंट्रोपी होती है।
मैक्सिमम एंट्रोपी। दोनों के अगर बराबर मोल्स होंगे तो मैक्सिमम एंट्रोपी होगी। अच्छा, इक्वल मोल्स का मतलब क्या हुआ? इक्वल मोल्स का मतलब ये हुआ कि दोनों के मोल फ्रैक्शन वन बाई टू होने चाहिए, क्योंकि अगर आप मोल फ्रैक्शन निकालो सी सिक्स एच फोर्टीन का और मोल्स बराबर हैं, तो मान लीजिए कि दोनों के मोल्स बराबर हैं तो इसके मोल ए हैं और total moles A plus A two A हो जाएगा। तो ये मोल फ्रैक्शन इसका भी पॉइंट फाइव और मोल फ्रैक्शन इसका भी पॉइंट फाइव आएगा। यहाँ से दोनों जब भी बराबर मोल्स मिलाओगे मोल फ्रैक्शन आपका इक्वल होगा। तो आपको देखना है। और एक और चीज है, एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग का फार्मूला, एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग का एक फार्मूला होता है, वो भी आपको ध्यान रखिए, वो होता है माइनस एन आर, ये होता है mole fraction of first species L N X one plus mole fraction of second species L N X two. ये एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग का फार्मूला होता है, है ना। और ये मैक्सिमम तब आएगा जब दोनों के मोल्स बराबर होंगे। तो ये देखना है कि दोनों में मोल्स कहाँ बराबर है। तो आप देखिए ये 8.6 ग्राम है, तो अगर आप इसके मोल्स निकालेंगे, मोलर मास 86 है तो 0.1 आएगा, ये 10 ग्राम इसके मोल्स भी 0.1 आएंगे। यहीं पर दोनों के मोल्स बराबर आ रहे हैं, जहां मोल्स बराबर होता है वहां पर एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग सेम होती है। इसका मतलब है कि आपका जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। और इस तरह से एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग को लेकर बनाया गया सवाल है, इसको ध्यान रखिएगा। इक्वल मोल्स जब होंगे तो एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग मैक्सिमम होती है। फिर आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन आप देखिए यहाँ पर फिर से ध्यान से देखिए तो heat capacity, specific heat capacity और मोलर हीट कैपेसिटी को लेकर बनाया गया सवाल है। और इस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है what will be correct order of heat capacity, specific heat capacity and molar heat capacity for 64 gram SO2 of gas to raise the temperature by 12 degree Celsius. मतलब टेम्परेचर कितना चेंज कर रहे हैं, 12 डिग्री सेल्सियस का। By supplying 500 kilo joule of heat, heat कितना दे रहे हैं, 500 किलो जूल की, राइट, 500 किलो जूल की हम हीट सप्लाई कर रहे हैं। तो आपसे specific heat capacity, molar heat capacity और हीट कैपेसिटी का ऑर्डर पूछा जा रहा है। तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले चीज होती है हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी का फार्मूला होता है क्यू अपॉन डेल्टा टी। एक होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इसका फार्मूला होता है Q upon M delta T, per gram के लिए डिफाइंड है। और एक होता है मोलर हीट कैपेसिटी, उसका फार्मूला होता है Q upon N delta T, ये पर मोल के लिए डिफाइंड है, ठीक। अब यहां पे देखिए ये Q अपॉन डेल्टा टी है, Q कितना है अगर आप ध्यान से देखिए तो Q है आपका ओवरऑल वैल्यू अगर आप देखिए तो 500 किलो जूल और डेल्टा टी है 12, वैल्यू ही आएगी। अगर आप यहां देखिए तो 500 अपॉन एम 64 दिया है, 64 ग्राम है, डेल्टा टी 12 है। और अगर आप यहाँ मोलर हीट कैपेसिटी देखिए तो ये है टोटल 500 और मोल कितने हैं आप देखिए 64 ग्राम का मतलब हुआ 1 मोल, 1 मोल SO2 है तो ये 1 है और डेल्टा टी कितना है 12 है। तो अगर आप ध्यान से देखिए तो ये दोनों वैल्यू तो सेम है, मतलब हीट कैपेसिटी और मोलर हीट कैपेसिटी सेम है, और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी में 64 से डिवाइड हो रहा है, तो सबसे कम वैल्यू तो ये हो गई। इसका मतलब ये है कि हीट कैपेसिटी और मोलर हीट कैपेसिटी इक्वल होगी और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सबसे कम होगी। तो आपको देख लेना है कि कहाँ पे बराबर है, तो यही आंसर है, heat capacity molar heat capacity बराबर है और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सबसे कम है। और इस तरह से तीनों को हमने रिलेट कर दिया। छोटा सा सवाल है, ट्रिकी सवाल है, दो मिनट के अंदर आप इसका आंसर दे सकते हैं। और इस तरह से ये कंपेरिजन को लेकर बनाया गया सवाल था। फिर आपको ले चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और बच्चों यहाँ पे ध्यान से देखना है अगला क्वेश्चन क्या है उसको समझते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि एक sample of oxygen gas expand its volume 3 litre to 5 litre. एक गैस है जो 3 से 5 लीटर तक एक्सपेंड कर रही है, इसका मतलब डेल्टा वी है 2 litre. Against a constant external pressure of 3 atmosphere, P external दे दिया है, कितना दे दिया है 3 एटमॉस्फेयर, ये दे दिया है, ठीक है। The work done during expansion, work कितना होगा, W होता है माइनस पी डेल्टा वी, है ना, P delta V, और P delta V कितना आएगा, this is a minus six litre atmosphere, ये वर्क आ गया। आप इसको जूल में निकालो तो minus six into hundred one point three joule हो जाएगा। ये टोटल वर्क हो गया जब एक्सपेंशन हो रहा है। अब बोला है कि work done during expansion is use to heat 10 mole of water initially. अब बोला जा रहा है कि यहां पे जो वर्क हो रहा है वो क्या, किस फॉर्म में यूज हो रहा है, वह वाटर को हीट करने में यूज हो रहा है। कितना वाटर है, 10 मोल वाटर, यानी कि वाटर को हीट किया जा रहा है और इसका टोटल 10 मोल है। 10 मोल वाटर को हीट किया जा रहा है, ठीक है, जिसका इनिशियल टेम्परेचर T1 290 kelvin है, इनिशियल टेम्परेचर 290 केल्विन है। सो पूछ रहा है कि its final temperature will be, और specific heat capacity of water दिया है 4.184, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दिया हुआ है और आपसे फाइनल टेम्परेचर यानी कि T2 पूछा जा रहा है, है ना। 10 मोल टोटल आपने वाटर लिया हुआ है। तो देखिए आप डायरेक्ट इस सवाल को लगा सकते हैं। अगर आप ध्यान से देखिए तो जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है उसका फार्मूला होता है Q upon M delta T, है ना। अब आप सवाल में देखिए तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आपको सवाल में दिया कितना, 4.184, तो आपने लिख दिया 4.184, ये हो गया specific heat capacity. Q total, अब आप ध्यान से देखिए टोटल Q कितना है, जो वर्क है वही Q है, मतलब ये value. So this is what minus six into hundred one point three joule, इसको जूल में बना लिया। अपॉन यहां से देखिए, यहां से फार्मूला M, टोटल मास कितना है, मास कितना है, मास देखिए टोटल 10 मोल वाटर है तो 180 हो गया, मास हो गया 180। और डेल्टा टी, T final minus T initial, T two minus T one आपको सवाल में दिया है, टी वन कितना दिया है 290 केल्विन। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको टी टू आ जाएगा। यही सवाल है कि फाइनल टेम्परेचर क्या होना चाहिए, यही सवाल का आंसर है और आप इससे टी टू की वैल्यू को फाइंड कर लेंगे और आप इसको सॉल्व करके देखिएगा तो टी टू की फाइनल वैल्यू आ जाएगी 298 पॉइंट केल्विन और इस तरह से फाइनल टेम्परेचर फाइंड कर लेंगे। और ये आपका क्वेश्चन था जिसे हमने सॉल्व किया और यहाँ पर आप देखिए कि हीट कैपेसिटी जो टेम्परेचर राइज कर रही है वाटर का, उसको लेकर ये बनाया गया सवाल है and you will find out the T two and this is the final answer. तो चलिए अब आपको ले चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन क्या है तो चलिए आपको ले चलते हैं। तो बच्चों ये है नेक्स्ट क्वेश्चन और ये क्वेश्चन जो है वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को लेकर है और आपने देखा कि हमने प्रीवियसली कई सारे अलग अलग कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस लिए हैं। अब न्यूट्रलाइजेशन का सवाल है और देखते हैं कि कैसे एक न्यूट्रलाइजेशन को लेकर सवाल फ्रेम किया जाता है। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि 200 ml 0.05 normal KOH is mixed with 400 ml of 0.05 normal HNO3। ये पहली कंडीशन है। तो देखिए पहली कंडीशन में आपको दो चीज़ दी है, एक KOH है और एक HNO3 है, ये दिया है। ठीक, कितना दिया है, KOH का वॉल्यूम 200 ml है और इसकी नॉर्मलिटी 0.05 है, यानी कि इसका वॉल्यूम दिया है 200 ml और इसकी नॉर्मलिटी है 0.05। ठीक, HNO3 के साथ क्या कह रहा है, इसका वॉल्यूम 400 ml है और इसकी नॉर्मलिटी भी 0.05 है। तो यहाँ पर अगर आप देखिए तो इसका वॉल्यूम 400 ml है और इसकी भी नॉर्मलिटी 0.05 है। अब आप देखिए तो अगर आप इसके gram equivalent N into V निकालिए, है ना, तो अगर आप N into we solve करेंगे तो आपको दिखेगा सीधा सीधा ये वैल्यू आप देखिए 200 इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है, है ना, और इसका जो n इंटू वी है वो कितना होगा, that is the 400 into zero point zero five. लेकिन क्योंकि दोनों के बराबर ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्ट करेंगे तो इसका 200 है, इसका 400 है और ये तो सेम है, तो इसका मतलब इसका जो रिएक्ट अमाउंट होगा वो कितना होगा, बराबर ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्ट करते हैं तो जो रिएक्ट अमाउंट होगा that will be 200 into zero point zero five. ये इतने ग्राम इक्विवेलेंट ये रिएक्ट करेगा, इतने ग्राम इक्विवेलेंट का रिएक्शन होगा और बाकी इसका 200 ml बच जाएगा, ये एक्सेस में है। तो जो हीट रिलीज होगी इससे जो डेल्टा एच होगा, डेल्टा एच रिएक्शन है ना, ये होगा 200 इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, ये हो गया। अगर आप देखिए तो ये वैल्यू आ गई और ये जो है इतने ग्राम इक्विवेलेंट है। अच्छा, अगर आप वॉल्यूम को देखिए तो 200 ml है, अगर आप इसको लीटर में लेना चाहें तो भी सॉल्व कर सकते हैं, आप लीटर में लेकर क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ से आप, आप देखिए कि अगर आप इसको लिख सकते हैं two into zero point zero five into hundred, है ना, ये आ गया। अगर आप देखिए तो ये जो टोटल वैल्यू है वो कितनी आ रही है, ये टोटल वैल्यू 5 यानी कि ये वैल्यू आ जाएगी 10, ये मिली इक्विवेलेंट है क्योंकि वैल्यूम आपने इसमें लिया है।
टेन मिली इक्विवेलेंट है। अगर आप इसको ग्राम इक्विवेलेंट में बनाएं तो यहां पर ये टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री ग्राम इक्विवेलेंट हो जाएगा। ये इतने ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्ट, तो इतना रिएक्शन हो रहा है। और एक ग्राम इक्विवेलेंट से जो हीट रिलीज होती है वो कितनी रिलीज होती है, that is the minus thirteen point seven kilo calorie, यानी कि जो टोटल हीट रिलीज होगी वो इतनी होगी। एक ग्राम इक्विवेलेंट से रिलीज होने वाला जब न्यूट्रलाइजेशन होता है तो एक ग्राम इक्विवेलेंट एसिड, एक ग्राम इक्विवेलेंट आप बेस से जब न्यूट्रलाइज होता है तो इतनी हीट रिलीज होती है। यहाँ टोटल ग्राम इक्विवेलेंट इतना रिएक्ट कर रहा है तो हीट इतनी रिलीज होगी। और क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि ये वाली जो वैल्यू है वो एक्स वन है, जो हीट रिलीज हो रही है वो एक्स वन है। अब यहां पर सवाल में एक और केस बनाया गया, अब ध्यान से देखिए, जो दूसरा केस बनाया गया बोला है कि if instead of 400 ml 0.05 normal HNO3 300 ml of 0.05 normal HNO3 लिया जाए, यानी कि 400 ml जो HNO3 आपने 400 ml लिया था उसकी जगह पे आप 300 ml लिया जाए, है ना। और नॉर्मल जो मोलरिटी है 0.05 रखी गई है, मोलरिटी इसकी ये है, यानी कि अब आपका जो अगला केस है उसमें जो HNO3 लिया गया उसका वॉल्यूम 300 ml है और उसकी जो मोलरिटी है वो 0.05 है। इसका न्यूट्रलाइजेशन KOH से कराया गया यहाँ पे, तो जिस KOH से कराया गया उसके बारे में आपसे देखिए क्या कह रहा है, तो कह रहा है इस वाले में देखिए अगर, तो उसके बारे में आपसे क्या कह रहा है कि the choose the correct option for KOH so that heat release x2 is equal to x1 by two. अब यहां से देखिए जो x2 आ रहा है वो कितना है, n into V upon thousand into minus thirteen point seven, और x1 क्या है, x1 ये आपने निकाला है। अगर आप ध्यान से देखिए तो ये आ रहा है 200 अपॉन थाउजेंड, ये x1 into zero point zero five है ना, इंटू माइनस थर्टीन पॉइंट सेवन, और ये टोटल के डिवाइड में टू है। अब अगर आप यहां से देखिए तो ये थाउजेंड से थाउजेंड कैंसिल, थर्टीन पॉइंट सेवन से थर्टीन पॉइंट सेवन कैंसिल। अब इसको सॉल्व करिए तो यहां से जो n इंटू वी आ रहा है वो कितना आएगा, ये आ रहा है hundred into zero point zero five, या इसको लिख सकते हैं two hundred into zero point zero two five, ये वैल्यू बात तो सेम है, यानी कि n into V two hundred into zero point zero two five हो गया, यानी कि KOH का डेटा जो है वो निकल आया, क्योंकि इसका ग्राम इक्विवेलेंट इसका ग्राम इक्विवेलेंट बिल्कुल बराबर होगा। अब आपने इसके ग्राम इक्विवेलेंट से सवाल को लगाया तो यहां से n इंटू वी आपको पता चल गया, नॉर्मलिटी आपका 0.025, क्योंकि 100 इंटू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव को ये लिखा जा सकता है, यानी कि n और v निकल आया, जो v है वो 200 है, n कितना है 0.025, तो ये आपका ऑप्शन हो सकता है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर ये वैल्यू आपको दिख रही है कि V है 200 ml और ये है 0.025, मतलब इस तरह से क्वेश्चन को आपने रिलेट करके सॉल्व कर लिया। ये ग्राम इक्विवेलेंट का कॉन्सेप्ट है, बराबर ग्राम इक्विवेलेंट आपस में रिएक्ट करते हैं। हीट जो रिलीज होती है, हीट 1 ग्राम इक्विवेलेंट से माइनस थर्टीन पॉइंट सेवन रिलीज होती है, हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन ये होता है पर ग्राम इक्विवेलेंट, और उसी को लेकर उसी को मिक्स करके इस क्वेश्चन को बनाया गया। तो चलिए फिर आपको ले चलते हैं और आगे और अगले सवाल की तरफ देखते हैं। अगला सवाल क्या है वो देखिए, ध्यान से देखिए। अगले क्वेश्चन पे आइए तो यहाँ पे वर्क को लेकर सवाल बनाया गया, वर्क ऑफ आइसोथर्मल एक्सपेंशन को लेकर क्वेश्चन बनाया गया और ग्राफिकल तरीके से पूछा गया। क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से देखिए। क्वेश्चन कह रहा है consider a reversible isothermal expansion है, रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन है, आइडियल गैस का एक्सपेंशन हो रहा है in a close system at two different temperature T one and T two. दो अलग अलग टेम्परेचर हैं और उस पर आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन हो रहा है, एक बार टेम्परेचर T1 पर, एक बार टेम्परेचर T2 पर। अब कह रहा है कि the correct graphical depiction of the dependence of work done, जो वर्क डन है उसका करेक्ट ग्राफ क्या होना चाहिए और ग्राफ किसके बीच में बना है, मॉड ऑफ W और एल एन वी के बीच में ग्राफ बनाया गया। मतलब मॉड ऑफ W और एल एन वी के बीच में ग्राफ बनाया गया, जहां पर जो फाइनल वॉल्यूम है वो है V, यानी कि जो एल एन वी है, V is the final volume, यानी कि फाइनल वॉल्यूम और मॉड ऑफ W का ग्राफ बनाया गया है। अब आपको बताना है चारों में से कौन सा ग्राफ सही है। सेम हिंदी में भी क्वेश्चन है कि एक आदर्श गैस का उत्क्रमणीय समतापी विस्तार दो विभिन्न तापमान T1 और T2 पर होता है, जो एक बंद निकाय के अंदर किया जाता है। अंतिम आयतन V पर किए गए कार्य की निर्भरता का सही ग्राफिकल चित्रण क्या होगा, यानी कि अंतिम आयतन और मॉड ऑफ W के बीच का ग्राफ बनाना है। तो आपको पता है कि रिवर्सिबल आइसोथर्मल जो एक्सपेंशन होता है उसका किया गया वर्क, वहीं पर आते हैं तो आपको पता है कि जो वर्क होता है वो कितना होता है, minus two point three zero three N R T, यहाँ पे आप लिख सकते हैं two point three zero three N R T log, क्या फार्मूला होता है, this is the N R T, यहाँ से होता है log V two by V one, या आप इसको लिख सकते हैं, अगर आप ये हटा दें तो ये हो जाता माइनस ऑफ एन आर टी और ये हो जाता L N V two by V one, ये एल एन हो गया। अगर आप मॉड लेते हैं तो फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा N R T L N V two by V one, ये आ गया, ये वैल्यू है। और यहाँ पर जो फाइनल वैल्यू है उसको वी माना गया है, तो आप we to को वी लिख सकते हैं। तो अगर आप इसको सॉल्व करिए तो मॉड ऑफ डब्ल्यू कितना हो जाएगा, this is the N R T L N V minus N R T L N V one, ये बन गया। अब अगर आप ध्यान से देखिए तो ये पूरा एक्सप्रेशन, ये y है, ये पूरा m है, ये पूरा x है और ये पूरा जो इक्वेशन है वो c है। Y बराबर mx माइनस सी का, यानी कि इंटरसेप्ट निगेटिव होगा। और अब आप देखिए यहां पर जो इंटरसेप्ट है वो निगेटिव है। अब निगेटिव y बराबर mx माइनस सी का जो ग्राफ है लगभग वो ऐसा बनता है, इंटरसेप्ट निगेटिव है।
और स्लोप डिपेंड कर किस पे करेगा, टी पर, टेम्परेचर पर। और सवाल में क्या कहा जा रहा है, सवाल कह रहा है कि जो T2 है फाइनल टेम्परेचर वो T1 से ज्यादा है। अब दो अलग-अलग टेम्परेचर पे ग्राफ बनाएंगे, अब दो अलग-अलग टेम्परेचर पे ग्राफ बनाएंगे और फाइनल टेम्परेचर इनिशियल टेम्परेचर से ज्यादा है, यानी कि जो दो ग्राफ बनेंगे उसमें दूसरे ग्राफ का जो स्लोप आएगा, जो, जो सॉरी, जो दूसरे ग्राफ का जो इंटरसेप्ट आएगा वो पहले वाले से ज्यादा निगेटिव आएगा, क्योंकि T जितना ज्यादा होगा निगेटिव में वैल्यू उतनी ज्यादा होगी। तो अगर हम ग्राफ बनाते हैं, यहाँ पे देखिए, अगर हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं इस एक्सिस पे मॉड ऑफ W और इस एक्सिस पर एल एन वी का ग्राफ लेते हैं, ये एल एन वी का ग्राफ, तो स्लोप निगेटिव बनेगा। लेकिन अगर, अगर एक आपका T1 पर बनेगा और एक आपका T2 पर बनेगा, लेकिन जो T1 वाला है और जो T2 वाला है, T2 ज्यादा निगेटिव स्लोप का होगा क्योंकि ये पीछे की तरफ जाएगा और ज्यादा निगेटिव होगा। तो आपको देखना है कि T2 का स्लोप T1 से ज्यादा होगा क्योंकि T2 का इंटरसेप्ट ज्यादा निगेटिव है। तो यहां से अगर आप देखिए तो कहां पर आपको ज्यादा निगेटिव स्लोप दिख रहा है T2 और T1 का। पहली बात तो स्लोप निगेटिव आना चाहिए, इसमें ओरिजिन से दोनों ग्राफ पास हो रहा है, ये तो नहीं होगा। इसमें स्लोप पॉजिटिव हो रहा है तो ये भी नहीं होगा, है ना। अब आप इसमें देखिए, इसमें एक का स्लोप पॉजिटिव की तरफ है और एक का निगेटिव है तो ये भी नहीं होगा। स्लोप निगेटिव की तरफ होना चाहिए तो ये है, इन दोनों का स्लोप निगेटिव की तरफ जाएगा, पीछे जाएंगे तो दोनों का स्लोप निगेटिव की तरफ जाएगा, लेकिन ज्यादा निगेटिव T2 का होना चाहिए और यहाँ पे आपको मिल रहा है T2 का, इसका मतलब कि जो करेक्ट आंसर है दैट विल बी थर्ड, यानी कि थर्ड इसका करेक्ट आंसर होगा। और इस तरह से एक अच्छा सवाल बना, ग्राफ को लेकर कंपेयर किया गया, टेम्परेचर को लेकर रिलेट किया गया और आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन यानी कि आ, समतापी उत्क्रमणीय प्रक्रम में किए गए कार्य के बारे में बात की गई। फिर आपको ले चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन हमारा क्या है चलिए देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो भी अच्छा सवाल है, थर्मोडायनेमिक्स से लिया गया सवाल है और एक अलग कॉन्सेप्ट का सवाल है। इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है ध्यान से देखिएगा, इसमें वर्क को हीट कैपेसिटी और मोलर हीट कैपेसिटी से कनेक्ट किया गया और उसको लेकर इस क्वेश्चन को ड्रॉ किया गया। इसमें बोल रहा है an ideal gas undergoes isothermal compression from 5 meter cube to 1 meter cube against a constant external pressure of 4 newton per meter square। यानी कि कहा जा रहा है कंप्रेशन हो रहा है 5 मीटर से 1 मीटर क्यूब तक। पहले वॉल्यूम 5 मीटर था, V1 5 था, 5 मीटर क्यूब, और ये V2 तक जा रहा है, V2 कितना हो जा रहा है 1 मीटर क्यूब, ये हो जा रहा है। कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर, प्रेशर कितना दिया है, this is a 4 newton per metre square, तो इससे वर्क निकाला जा सकता है W। W कितना आएगा माइनस पी डेल्टा वी, ये आएगा। अगर आप देखिए P कितना आ रहा है, this is a 4, delta V, V final minus V initial, ये आएगा। टोटल कितना आ गया 16, ये आ गया वर्क 16 जूल, वर्क हो रहा है 16 जूल का, यानी कि इस पूरे प्रोसेस में 16 जूल का वर्क हो रहा है। अब बोल रहा है हीट रिलीज Heat release in this process is used to increase the temperature of 1 mole aluminium. अब बोला जा रहा है कि यहाँ पे जो हीट रिलीज हो रही है वो 1 मोल एल्युमिनियम के टेम्परेचर को बढ़ा रही है, ठीक। If molar heat capacity, if molar heat capacity of aluminium is 24 joule per mole per Kelvin, then temperature of aluminium increase by aluminium, मतलब यहाँ पे जो वर्क हुआ वो वर्क हीट के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा और वो हीट क्या कर रहा है, एल्युमिनियम के टेम्परेचर को बढ़ा रहा है। उस एल्युमिनियम के टेम्परेचर को जिसकी मोलर हीट कैपेसिटी कितनी है 24 जूल पर मोल पर केल्विन, यानी कि हम अगर मोलर हीट कैपेसिटी का फार्मूला लगाएँ सीएम, तो सीएम कितना होता है क्यू अपॉन कितना एन डेल्टा टी, ये होता है। Temperature of aluminium increase by, temperature पूछा जा रहा है कितना बढ़ेगा, सीएम मोलर हीट कैपेसिटी दी है 24, क्यू कितना आ रहा है 16, एन कितना है 1, डेल्टा टी आपसे पूछा जा रहा है तो डेल्टा टी कितना हो गया 16 अपॉन 24 केल्विन। आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तो this is a two by three kelvin, यानी कि टेम्परेचर जो बढ़ेगा वो टू बाई थ्री केल्विन का होगा। और इस तरह से आपका fourth is a correct answer. सीधा सीधा वर्क हीट में कन्वर्ट हो रहा है जो एल्युमिनियम के टेम्परेचर को बढ़ा रहा है, मोलर हीट कैपेसिटी का फार्मूला लगाए और हमको फाइनल क्वेश्चन का आंसर मिल गया। तो इस तरह से ये अगला क्वेश्चन था जहां पे वर्क को एल्युमिनियम की मोलर हीट कैपेसिटी के साथ कनेक्ट किया गया। और अब आपको ले चलते हैं बच्चों अगले सवाल की तरफ। और अगला सवाल हमारा क्या है, अगला सवाल यहाँ पे देखिए, इसमें गिब्स एनर्जी को लेकर बात की गई है, गिब्स एनर्जी को लेकर सवाल को कनेक्ट किया गया है और उसी को लेकर ये सवाल बनाया गया। अब ध्यान से देखिए, बोला है कि for a chemical reaction X to Y the standard reaction Gibbs energy depends on the temperature. Gibbs energy को टेम्परेचर के साथ रिलेट किया गया है, ठीक, जिसके लिए डेल्टा जी नॉट की वैल्यू दी है 120 minus three by eight T. बोला the major component of the reaction at temperature T, कौन सा कंपोनेंट ज्यादा होगा, मतलब एक्स ज्यादा होगा या वाई ज्यादा होगा अगर स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी की वैल्यू ये है। अब सीधी सी बात देखो भाई, सीधी सी बात है कि अगर डेल्टा जी नॉट निगेटिव होता है तो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होता है, डेल्टा जी नॉट अगर पॉजिटिव होता है तो प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस होता है, ठीक है, नॉन स्पॉन्टेनियस होता है, ये बात। दूसरी बात, डेल्टा जी नॉट किसके बराबर होता है, अगर इक्विलिब्रियम के साथ देखो तो minus two point three zero three R T log K C इसके बराबर होता है, आर टी लॉग के सी के बराबर होता है। ये गिब्स स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी होता है। अब आप सोचो कि अगर के सी की वैल्यू, ध्यान से समझना, अगर डेल्टा जी की वैल्यू, डेल्टा जी नॉट अगर निगेटिव आएगा, ध्यान से समझना, डेल्टा जी नॉट निगेटिव है, प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा।
ठीक, प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा। डेल्टा जी नॉट नेगेटिव कब होगा? जब केसी पॉजिटिव हो, केसी पॉजिटिव हो, ठीक। केसी क्या होता है? Concentration of product upon reactant. Product कितना है? Y upon X, Y upon X, ठीक। और केसी पॉजिटिव कब होगा? जब वाई डोमिनेट करेगा, वाई डोमिनेट, क्योंकि जब वाई डोमिनेट करेगा तो केसी पॉजिटिव आएगा, और केसी अगर पॉजिटिव आया मतलब भाई सीधी सी बात, केसी पॉजिटिव होने का मतलब है कि KC greater than one, greater than one किसका मतलब है कि वाई एक्स से ज्यादा होगा। वाई एक्स से ज्यादा होने का मतलब क्या है कि वाई एक्स से ज्यादा होगा अगर वाई डोमिनेट करेगा। कब डोमिनेट करेगा? जब डेल्टा जी नॉट निगेटिव होगा। और डेल्टा जी नॉट अगर पॉजिटिव आ गया तो एक्स डोमिनेट करेगा, क्योंकि फिर केसी लेस देन वन हो जाएगा। तो अगर वाई को ज्यादा होना है तो केसी को ग्रेटर देन वन होना है। केसी ग्रेटर देन वन कब होगा? जब डेल्टा जी नॉट निगेटिव होगा। तो भाई आपको देख लीजिए, और अगर डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव आ गया तो डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव आने का मतलब है कि जो केसी है वो निगेटिव होगा, और केसी निगेटिव होगा इसका मतलब एक्स डोमिनेट करेगा। तो अब आपको देखना है सेम सिचुएशन, सेम सिचुएशन, अगर डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव आ गया तो फिर जो केसी है वो लेस देन वन होगा, और ये वन हो गया तो वाई कम और एक्स ज्यादा, यानी कि एक्स डोमिनेट करेगा। तो डेल्टा जी नॉट अगर पॉजिटिव तो X dominate, delta G naught अगर निगेटिव तो वाई डोमिनेट। तो अब आपको इस इक्वेशन को देखना है, इस इक्वेशन में देखना है कि डेल्टा जी नॉट किस केस में निगेटिव किस केस में पॉजिटिव आ रहा है, और इससे अगर डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव तो X dominate, delta G naught negative तो वाई डोमिनेट। अब आप देखो ये इस इक्वेशन में वैल्यू रखते हैं, पहला वाला देखो, यहां जो डेल्टा जी नॉट है वो कितना है 120 माइनस थ्री बाई एट, टी कितना है 280, ये 280 है। आप इस पूरी वैल्यू को सॉल्व कर लो, है ना। अब इस वैल्यू को ध्यान से देखना है कि कितना आएगा, है ना। ये वैल्यू सॉल्व करोगे तो ये है 120 और ये माइनस थ्री, इसको सॉल्व करो तो ये आएगा लगभग आठ त्रिक चौबीस होता है, चार बचेगा आठ पंच चालीस होता है, ये ये 105 आएगा, ये कुल मिला के 15 आएगा, यानी कि डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है। अब डेल्टा जी नॉट अगर पॉजिटिव है तो देखो डेल्टा जी नॉट अगर पॉजिटिव है तो एक्स डोमिनेट करेगा, इसमें क्या हो रहा है वाई डोमिनेट कर रहा है, तो इसका मतलब ये वाला गलत हो गया। इसी तरह से आप यहां निकाल लो दूसरे वाले ऑप्शन में, दूसरे वाले ऑप्शन में देखो 300, 315 रख के चेक करो, और 315 रख के चेक करो, 315 रख के यहाँ पे चेक करोगे तो भी डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव आएगा, और डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव इसका मतलब एक्स डोमिनेट करेगा, और एक्स डोमिनेट करेगा तो इसका मतलब है यहाँ पे वही लिखा है एक्स इफ टेम्परेचर टी, तो इसका मतलब करेक्ट आंसर आपका यही होगा। सेम अगर आप यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे 300 केल्विन है। तो कुल मिला के डेल्टा जी नॉट देखो, अब अगर डेल्टा जी नॉट की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो वाई डोमिनेट करेगा, डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है तो एक्स डोमिनेट करेगा। यहाँ पे डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है लेकिन बोल रहा है कि वाई डोमिनेट करेगा तो गलत है, और यहाँ डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है एक्स डोमिनेट करेगा, और यही आपका करेक्ट आंसर। और इस तरह से क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपने देखा कि ये थर्मोडायनेमिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हैं जिसमें गिब्स एनर्जी लिया, एंट्रोपी है, हीट कैपेसिटी है, मोलर हीट कैपेसिटी है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। तो इनको मिला के जो ग्राफिकल सवाल बनते हैं, जो अच्छे सवाल बनते हैं, वो मैंने आपको बताया है, जो JEE mains के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एडवांस के सवाल को भी आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से बच्चों ये आज के JEE Mail का सेशन था जो हम लोगों ने कंपाइल किया, जिसमें मैथ्स में इंटीग्रल और यहाँ पर केमिस्ट्री में थर्मोडायनेमिक्स की बात की है। तो हम लोग इसी सेशन को कंटिन्यू करेंगे जब तक आपका JEE mains का एग्जाम नहीं हो जाता, और तब तक हम चैप्टर को रिवाइज कराते रहेंगे, हर हफ्ते मिलते रहेंगे। आज का सेशन बच्चों यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट JEE Mail में। तब तक के लिए thank you, God bless you, best wishes.